दोस्तों मैं आप लोगों को दो वीडियो दिखाऊंगा, दोनों में स्टूडेंट और टीचर के बीच का एक कनेक्शन दिखाने की कोशिश की जा रही है। ये जो पहली वीडियो है इसमें जो सर कट किया जाता है और उसमें से जो भी डिस्ट्रैक्शन है वो निकाले जा रहे हैं। ये नॉर्मली टीचर्स काम करते हैं कि जो भी बच्चे के माइंड में डिस्ट्रैक्शन है, नेगेटिव थॉट्स चल रहे हैं, वो इधर उधर अपने दिमाग को लगा रहा है, सही जगह फोकस नहीं कर पा रहा है, तो वो सारे काम जो है टीचर्स करते हैं कि सारे डिस्ट्रैक्शन दिमाग में से निकालो और फिर क्या क्या ज़रूरी है, जैसे किताबें डाल दी दिमाग में, गोल्स डाल दिए, अपनी फैमिली के साथ में किस तरीके से टाइम बिताना है, अपनी लाइफ को कैसे इंजॉय करना है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर टीचर्स जो है नॉर्मली सिखाते हुए नजर आते हैं। तो ये पिक वीडियो काफ़ी अच्छी लगी, आप लोगों ने शेयर करी। तो ये रियलिटी में इस तरह का काम जो है एक टीचर जो है बा-, बाकी काफ़ी बखूबी कर सकता है और करता भी है टीचर ये। पर लेकिन इसी के साथ में टीचर की भी एक लाइफ होती है और वो आप लोगों को दिखेगी अभी नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर देखिए टीचर फ्रस्ट्रेट है, इरिटेट हो रहा है, ज़िंदगी में पता नहीं क्या क्या चल रहा है, पर लेकिन क्लास में एंट्री करने से पहले देखना अपना माहौल बनाएगा, थोड़ा सा हंसेगा, मुस्कुराएगा और फिर क्लास में एंट्री करेगा। ये होता है अक्सर हर एक टीचर के साथ में जब वो पढ़ाने जाता है फिर पढ़ाने बैठता है। दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा जन्मदिन है आज। रात को 12 बजे से इंस्टाग्राम पे बहुत सारे मैसेज आ चुके हैं, एग्जैक्ट 12 बजे से। वो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा देखने में, जब मैंने देखा कि मैंने कहा यार 12 बजे मैसेज आ रखे हैं एग्जैक्टली। ऐसा होता है ना कि मतलब जैसे जन्मदिन हो इंसान का, तो वो वाली फीलिंग मुझे आई। तो ये वास्तव में यार मेरे दिल को छू गई। तो ये एक नेक्स्ट लेवल की रेस्पेक्ट मुझे देखने को मिली यहाँ पर। नॉर्मली कई सारे बच्चे विश कर देते हैं, पर लेकिन एग्जैक्ट 12 बजे, ये समझ रहे हो, ये वास्तव में एक चीज़ जो मैंने नोटिस की। और इसी के साथ में 12 बजे तो की है, कल से लगे हैं बहुत सारे। मैंने कई सारी चीज़ें जो हैं अभी आप लोगों से शेयर भी की हैं, जो कि टेलीग्राम पर आप लोगों ने देखी होगी। इसी के साथ में इतनी सारी चीज़ें आप लोगों ने शेयर कर रखी हैं, कईयों ने कुछ पेंटिंग शेयर की हैं, बहुत सारे गाने शेयर किए हैं, कईयों ने सॉन्ग्स जो हैं गा रखे हैं और बहुत सारों ने कई सारी पोएम्स वगैरह लिख रखी हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मुझे लगा कि आप लोगों के साथ में शेयर करूं, तो जितना हो सकेगा उतना मैं शेयर करूंगा। तो एक वीडियो के अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड कर कर जो भी आप लोगों ने विशेष भेजी हैं और जो भी आप लोगों ने क्रिएटिविटी की है, कई सारों ने बहुत अच्छी क्रिएटिविटी की है, वो सारी मैं आप लोगों को वीर टॉक्स जो चैनल है हमारा, जिसको स्टेपनी आप लोग बोल सकते हैं, यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो इस चैनल पर डाल दूंगा मैं, एक वीडियो आ जाएगी, इसमें सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। तो इसमें क्या होगा, इससे आप लोग इसको जब भी मन करेगा आप लोगों ने जो चीज़ें शेयर की हैं वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसके ऊपर ये वीडियो जो है मैं शाम को यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो शाम को मतलब टाइम जो है मतलब पूरे दिन ही वैसे ही चलेंगे। अगर मुझे लगा कि बहुत सारी इकट्ठी हो गई हैं तो फिर मैं कल प्रोवाइड करा दूंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी सेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग इसको देख सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पर एक और छोटी सी इंपॉर्टेंट बात जो मैं आप लोगों से स्टार्टिंग में ही करना चाहता हूँ, वो ये था, मैंने एमसीक्यू वाली वीडियो के बारे में आप लोगों से बात की थी। तो जो मैंने पोलिंग करवाई उसमें बच्चों ने शाम को संडे का बोला है। मैं एक दिन की पोलिंग नहीं मांग रहा था आप लोगों से, मैं आगे की पोलिंग के बारे में बात कर रहा था कि जब ये वीडियो आया करेगी तो किस टाइम आया करेगी। कल मुझे टाइम नहीं मिला, कल बहुत अर्जेंटली मुझे थोड़ा बाहर जाना पड़ा, उसकी वजह से टाइम नहीं मिला।
पर जो वीडियो आप लोग की संडे, ये नॉर्मली बोला था मैंने संडे में लाऊंगा, वो जो वीडियो है एमसीक्यू की आप लोगों की, वो आज शाम को मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो आज शाम को उसको डाल दूंगा, पाँच छः के बीच में मैं उसको डाल दूंगा। हालांकि कई सारे बच्चे बोले थे कि सर आठ साढ़े आठ बजे डालना, जैसे मंथली वीडियो डाली थी, तो वो देख लूँगा मैं अपने हिसाब से, टेंशन मत लेना, पर आज शाम को डाल दूंगा मैं उसको, उसको प्रैक्टिस कर लेना। बाकी मैं ये पूछ रहा था कि आगे अगर वो वीक में वीडियो आनी है, जैसे कि हर वीक में वीडियो आया करेगी, तो कल जो था इसलिए भी एक रीज़न था मैं थोड़ा सा डालने से रुक गया, क्योंकि कल CDS का पेपर था, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न था क्योंकि कई सारे बच्चे जो हैं CDS का पेपर देने गए हुए थे, तो इसलिए भी मैं थोड़ा रुक गया। मैंने कहा कोई नहीं, CDS का पेपर देने गए हुए, तो इसलिए भी थोड़ा सा मैंने इस चीज़ को उस तरीके से लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखते कई सारे बच्चों ने अपनी फीलिंग भी शेयर की कि सर करंट अफेयर पॉलिटी तो जो है काफ़ी अच्छे से अटैम्प्ट कर लिया। तो जो आप लोग मैसेज भेजते हो तो उससे मुझे पता चलता रहता है कि पेपर कैसा आ रहा है और आप लोग कैसे उस पेपर को कनेक्ट कर पा रहे हो। तो ये फ़ायदा होता है कि जैसे जैसे मान लो मैंने पढ़ा दिया, तो ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि पॉलिटिकल पार्टी जो है चुनकर आ गई तो वो पाँच साल तक काम कर रही है, पर बीच बीच में बाई इलेक्शन होते रहते हैं, किसी और राज्य के इलेक्शन हो गए, तो इससे पता चलता रहता है कि उनको वोट कैसी मिल रही है, तो वो कैसा काम कर रहे हैं। तो मुझे कैसा पता चलेगा मैं कैसा काम कर रहा हूँ, तो ये जो आप लोग पेपर दे के आते हो ना और फिर आप लोग मैसेज करते हो, तो इससे पता चलता है कि हाँ आप लोग जो है पेपर में अच्छा फील कर रहे हो बैठकर, और उसमें थोड़ा सा कॉन्ट्रीब्यूशन मेरा भी है, तो उसमें पता चलता है कि हाँ ठीक डायरेक्शन में चीज़ें चल रही हैं। तो यहाँ से मुझे एक आइडिया लगता है कि हाँ चीज़ें इस तरीके से चल रही हैं, ठीक है। तो अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर किया करो। कई सारे बच्चे पेपर शेयर करते हैं, तो आप लोग study lover veer at the rate Gmail dot com पर आप लोग पेपर भी शेयर कर सकते हैं अपने। तो ये एक छोटी सी बात बोलनी थी। बाकी जो वीडियो आया करेगी वो वीक में सोच रहा हूँ मैं, और वीक में दो टाइम मुझे सुटेबल लग रहे हैं। जैसे कि आप लोगों से बोला तो यहाँ पर कई सारे बच्चे मॉर्निंग में बोल रहे हैं, संडे में कई सारे इवनिंग में बोल रहे हैं, पर लेकिन संडे में आप लोग कई सारे पेपर होते हैं, कोई बैंकिंग का पेपर दे रहा है, कोई UPSC का दे रहा है, कोई State PSC का दे रहा है। तो इसलिए मैंने बोला था कि क्यों ना वीडियो को सैटरडे की शाम को ले आऊँ। तो आप लोग, आप लोगों को वोटिंग करनी है कम्युनिटी टैग में जाकर, और कम्युनिटी टैग में जो आप लोग वोटिंग करेंगे, ये कम्युनिटी है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे इस, इस चैनल की कम्युनिटी है यहाँ पर, तो आप लोग यहाँ पर जाकर वोटिंग करनी है आप लोगों को। तो ये तो इस चैनल की होगी, जो Study Lover Veer वाला चैनल है उसकी कम्युनिटी में जाकर आप लोगों को वोटिंग करनी है, जिससे मुझे पता चलेगा कि वो वीडियो आप लोगों को किस टाइम चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गई बेसिक चीज़ें। I hope कि आप लोग इनको अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। बाकी आज का डिस्कशन जो है बहुत ही शानदार यार रहने वाला है, बहुत ही उम्दा तरीके का डिस्कशन रहेगा और आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। बहुत कुछ नई चीज़ें आप लोग सीखने वाले हो। कई सारे तो इतने शानदार आर्टिकल हैं कि आप लोगों को बहुत सारी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी। तो अच्छे से वीडियो को टकटकी लगाकर आप लोगों को एंड तक देखना है, जिससे जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर हो जाए। और एक काम और करना, आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनका आंसर भी आप लोगों को देना है, जिससे कि आप लोग SLV कमांडो बन सकें। जैसे कल आंसर काफ़ी अच्छे जुगनी के द्वारा दिए गए थे, गाना नहीं है जुगनी जुगनी ओए होए जुगनी जुगनी ओए, मतलब मुझे एकदम सॉन्ग याद आ गया जब भी मैंने इनका नाम पढ़ा। इसको वैसे मत सोचना, मतलब थोड़ा सा मुझे एकदम ना एक तरीके से किसी चीज़ के साथ में कोरिलेट कर जाता है, तो वो वाली चीज़ें हैं। तो एक तरीके से आप लोग देखो कितने अच्छे से आंसर इनके द्वारा दिए गए हैं। एक और यहाँ पर SLV फैमिली मेंबर है जिनका नाम है श्री सिंह, इनके द्वारा काफ़ी अच्छे से आंसर दिए गए हैं। और ये तो क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा आप लोगों ने देखा होगा अक्सर पोस्ट करते हुए पाए जाते हैं, ठीक है। तो इनके आप लोगों ने क्वेश्चन के आंसर भी कई बार दिए होंगे। तो कमेंट बॉक्स में कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो क्वेश्चन भी पोस्ट करते हैं, तो वो भी आप लोग रेगुलर अच्छे से कर रहे हैं, तो ये अच्छा लगता है। बाकी डिस्कशन में बहुत ही कुछ क्वेश्चन भी आप लोग रहेंगे, बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन रहेगी, स्टैटिक पोर्शन रहेगा। बाकी नया वीक, नया सप्ताह आप लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो पूरे जोश के साथ में आप लोगों को स्टार्ट करना चाहिए और जोश इतना हाई होना चाहिए कि पूरे सप्ताह बना रहना चाहिए। तो हाउस द जोश, बोलो हाई, बोलो हाई, यस सर हाई, <laughs> वो वाली फीलिंग आनी चाहिए ना, अंदर से निकल रही है एनर्जी। तो उस तरीके से आप लोग लाइफ को एंजॉय करना है और बिल्कुल अच्छे अच्छे से यार चीज़ों को आप लोग पार्टिसिपेट किया करो। जितना आप लोग पार्टिसिपेट करते हो उतना ही फिर मेरे अंदर भी एनर्जी आती है, ठीक है। तो ये काम आप लोगों को जरूर करना है। और एक बच्चा बोला है कि सर जब से मॉर्निंग में हिंदू सुनना स्टार्ट किया है उससे अब चीज़ें जो है ज़्यादा लंबे समय तक याद रहने लगी है। पहले इवनिंग में सुना करता था, अब मॉर्निंग में सुनना स्टार्ट कर दिया है। तो ये ऐसे यानी कि क्या हो जाता है इससे, इससे हो जाता है कि मतलब कि मॉर्निंग में फ्रेश माइंड रहता है, तो फ्रेश फ्रेश में चीज़ें और अच्छे से जाती हैं अंदर, ठीक है, माइंड के अंदर। ओके, टीचर्स डे है यहाँ पर फिफ्थ सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। और मैंने आप लोगों से यहाँ पर ये भी पूछा था कि कल जो पहचानो कौन इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी में, तो मैंने यहाँ भी आप लोगों को यही क्वेश्चन दिया था, जो कि नॉर्मली वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को आंसर देता हूँ। तो यहाँ पर इनके बारे में अगर बात की जाए तो हमारे देश के ये आप लोगों को पहले जो उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट और दूसरे प्रेसिडेंट सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे। और आप लोगों को देखने को मिलेगा इनको भारत रत्न भी मिल चुका है और भी कई सारे अवार्ड यहाँ पर मिले हैं। पर जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे लगी वो ये है कि ये ऐसे नहीं कि एक ही जगह बस इन्होंने टीचिंग की है, अलग-अलग यूनिवर्सिटी के अंदर में टीचिंग की है इन्होंने, जैसे मद्रास, ठीक है, इसी के साथ में मैसूर, कोलकाता, बीएचयू, मतलब हर जगह एक तरीके से इन्होंने अपनी छाप छोड़ी है। दुनिया के अंदर अगर बात करें, इन्होंने जो इंडिया की फिलोसफी है वो दुनिया के नक्शे पर उसको जगह दिलाई। तो एक अच्छे टीचर की तरीके से चाहते थे मुझे जाना जाए, मतलब इनसे पूछा गया कि आप लोगों को लोग कैसे जाने, तो इनके द्वारा बोला गया कि मुझे नहीं चाहिए कि कोई मुझे प्रेसिडेंट के नाम से जाने, मुझे एक टीचर के नाम से जाना जाए। तो ये एक अपने आप में ही बात है कि एक टीचर कहलवाना इनको ज़्यादा पसंद था as compare to as a president. तो इनसे आप लोग समझ सकते हैं इनकी महानता क्या है, ठीक है। किंग जॉर्ज पंचम यानी कि फाइव के द्वारा 1931 1931 में इनको नाइटहुड की उपाधि दी गई। फिर भी इनके द्वारा जो सर है वो लगाना बंद कर दिया अपने नाम के आगे, यानी कि इनको लगा कि ये फालतू में अंग्रेजों के द्वारा चीज़ दी जा रही है, हम लोग उससे खुश हो रहे हैं, तो इन्होंने आगे चलकर अपने नाम के आगे सर लगाना बंद कर दिया। तो ये चीज़ें हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। ज़िंदगी में अपना कुछ ऐसा मुकाम बनाओ। आप लोगों से पूछूं अगर मैं, चलिए क्वेश्चन पूछता हूँ, और ये क्वेश्चन मुझे पर्सनली भी अपने लिए भी काफ़ी अच्छा लगता है कि ज़िंदगी में किस चीज़ के लिए चाहते हो कि लोग आप लोगों को जाने। जैसे आप लोग बोलते हैं सचिन तेंदुलकर नाम लेते क्या आता है कि क्रिकेटर है भाई, विराट कोहली क्रिकेटर है, रोनाल्डो फुटबॉलर है, इलोन मस्क एक साइंटिस्ट है, तो एक बिजनेसमैन है। तो आप लोग इस तरीके से आप लोगों से पूछे कि आप लोग किस पर्टिकुलर पर्सन को किस नाम से जानना चाहते हैं। जैसे कि आज के पर्सन इन न्यूज़ है यहाँ पर, क्या बोलोगे आप लोग इनको, बताइए क्या नाम है इनका।
तो इनके बारे में पढ़िए जाकर। अभी दुनिया में तीसरे सबसे अमीर इंसान बन गए और पहली बार ऐसा खिताब देश के किसी इंसान को मिला है। तो अपने आप में ये एक अप्रिशिएट करने लायक बात है कि हमारे देश का इंसान जो है ऐसी जगह पहुंच गया यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग समझिए, ठीक है। तो हमारे देश की इकोनॉमी ने अभी यूके की इकोनॉमी को पीछे छोड़ा, ठीक है, और हमारे देश के लोगों ने जो है दुनिया के लोगों को पीछे छोड़ा। तो कि कौन से नंबर पर हमारे देश की इकोनॉमी आ गई है अभी यूके की इकोनॉमी को पीछे छोड़ के, इसके बारे में भी आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो देखता हूँ कौन सी आंसर देता है। तो यहाँ पर इनका एक मैं एक पर्टिकुलर इनका स्पीच सुना था, इन्होंने अपने टीचर के बारे में बताया था, ठीक है। तो मतलब पढ़े कम है, मतलब स्टार्टिंग ये भी ड्रॉप आउट है, पर लेकिन इनके द्वारा अपने टीचर के बारे में कई सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की गई और अपने फादर से काफ़ी कुछ सीखा इन्होंने। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो टीचर और जो टीचिंग होती है, सबसे अच्छी चीज़ पता है क्या होती है टीचिंग की? आप लोग या नॉलेज एक बार ले लो तो नॉलेज की बोलना चाहिए, वो एक ऐसी है कि ज़िंदगी में एक बार आप लोगों के पास में आ गई तो कोई आप लोगों से उसको छीन नहीं सकता, तो हमेशा वो आप लोगों के पास में रहने वाली है, तो उसको अच्छे से एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट डे। बाकी यहाँ पर एक मैंने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में भी आप लोगों से पूछा, तो ये आप लोगों को क्वेश्चन भी हो गया जो कि यहाँ पर आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पर एक काफ़ी दुखद घटना है और यहाँ पर ओम शांति बोलना चाहूँगा, यहाँ पर इनकी आत्मा को शांति मिले। काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी और इंपॉर्टेंट कितने थे इससे पता लगा सकते हैं आप लोग यहाँ पर कि प्राइम मिनिस्टर तक है जो उनके द्वारा कमेंट यहाँ पर किया गया, यानी कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा यहाँ पर कमेंट किया गया इनके नाम पर कि हमारे बीच में अभी जो है जो साइरस मिस्त्री जी नहीं रहे। एक रोड एक्सीडेंट हुआ, कहाँ पर हुआ ये जो रोड एक्सीडेंट, ये महाराष्ट्र के अंदर जो पालघर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर देखने को मिला। कहाँ थे ये? ये अहमदाबाद में थे। अहमदाबाद से कहाँ जा रहे थे? मुंबई जा रहे थे। अपनी गाड़ी थी इनकी मर्सिडीज, और ये हालत देखो इनकी क्या हो गई यहाँ पर। एक्सीडेंट हुआ, एक रिवर के ऊपर जो ब्रिज था उसका डिवाइडर था, उसमें इनकी जो गाड़ी है वो टकराई, ठीक है। रिवर का नाम क्या था यहाँ पर? रिवर का नाम था सूर्या रिवर। तो सूर्या रिवर पर इनकी गाड़ी टकराई यहाँ पर, और ये कासा पुलिस स्टेशन एरिया में, और यहाँ पर जो है ये इमीडिएटली जो है इनकी जो है डेथ हो गई वहाँ पर। तो पूरा जो जगत है, खासकर खासकर पूरा इंडस्ट्री जगत जो है काफ़ी बड़ा शोक बना रहा था। पीयूष गोयल साहब के द्वारा, प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा, सारे अपोजिशन के लीडर सारे जो हैं यहाँ पर ये न्यूज़ शेयर कर रहे थे, ठीक है। तो अपने ही आप में काफ़ी बड़ी क्षति आप लोग बोल सकते हो, क्योंकि former Tata Sons chairman Cyrus जो प्रोंजी मिस्त्री, तो ये एक तरीके से जो टाटा कंपनी जिसका नाम सुनते एक रेस्पेक्ट आती है, उसके ये एक चेयरमैन भी रह चुके हैं। हालांकि बाद में एक पर्टिकुलर मुद्दा बन गया जिसकी वजह से हट गए थे यहाँ पर, और केस भी चला सुप्रीम कोर्ट में, सारा एक अलग मुद्दा है। पर लेकिन फिलहाल जो है पर्सन इन न्यूज़ में आप लोग याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं, पर क्वेश्चन अपनी जगह, देश ने एक आप लोग बोल सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी खो दी है। तो सुनकर एकदम झटका लगा, मैंने कहा यार अभी एज ही क्या थी। तो जैसे ही मैसेज पता चला तो अंदर से मतलब उन्हें था एक आदमी थोड़ा सा स्तब्ध हो जाता है। मैंने कहा यार ये तो अभी तो मतलब जवान ही थे, मतलब समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर जब पचास पचपन चौवन साल की उम्र थी आई थिंक इनकी अभी।
आज के दिन ये कोटेशन आप लोगों को खासकर फोकस देने लायक भी है। नेल्सन मंडेला जी के बारे में बात की जा रही है। इनके द्वारा बोला गया था एजुकेशन, यानी कि जो शिक्षा है, बोला गया था मोस्ट पावरफुल वेपन, वेपन बोला गया यानी कि हथियार, एक ऐसा हथियार जो कि समाज को सुधारने का काम करता है। तो शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार इनके द्वारा बोला गया था, जिसके बेस पर you can use to change the world, यानी कि आप लोग दुनिया को चेंज कर सकते हैं। तो यानी कहने का मतलब यह है कि अगर इंसान जो है वो जो कलम उठा ले तो कलम से क्रांति लेकर आ सकता है। ये आप लोगों ने देखा होगा हमारे जो फ्रीडम फाइटर थे वो भी यहाँ पर इस चीज़ पर काफ़ी फोकस देते थे। और अगर एजुकेशन के बारे में बात करें तो एजुकेशन इंसान की आत्मा बदल देता है। तो इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी इंसान क्यों ना हो, एक गरीब से गरीब के जो परिवार का बच्चा क्यों ना हो, वो ये सोचता है कि यार मेरे मतलब एक बाप क्यों ना हो, वो सोचता है कि मेरे बच्चों को अच्छे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एजुकेशन मिले, ठीक है, ताकि वो आगे बढ़कर जो है एक बड़ा इंसान बन सके। तो अगर कोई इंसान एजुकेटेड होता है ना, तो ये माना जाता है कि वो एजुकेटेड इंसान अकेला नहीं है, वो अपने पूरे परिवार को लेकर आगे चलेगा। और आप लोगों ने वुमेन के बारे में, महिला के बारे में तो सुना ही होगा कि अगर एक महिला पढ़ जाती है तो ये समझो पूरा समाज पढ़ जाता है, क्योंकि जिस बच्चे को वो पैदा करती है, जन्म देती है, उस बच्चे को पढ़ा रही है। तो आप लोग इसीलिए बोलते हैं यहाँ पर, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कई बार कि भारत माता बोला जाता है, भारत पिता क्यों नहीं बोला जाता है, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा अक्सर बच्चे जो है माँ के साथ में ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं। तो माँ जो है बच्चों को पेट में रखती है नौ महीने तक, तो माँ को ये एक तरीके से एक वरदान मिला है ये कि एक तरीके से बच्चे के ज़्यादा पास में माँ रह पाती है, फिर दूध पिलाती है आने वाले कई कईयों महीनों तक। मेरे जैसे इंसान तो और भी ज़्यादा <laughs> मतलब काफ़ी लंबे समय तक मैंने दूध पिया, ठीक है। तो एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो कोई बोले कि माँ का दूध पिया तो मैं बोलता हूँ हाँ भाई साहब बहुत पिया है, ठीक है। <laughs> तो कहने का मतलब यह है कि इसलिए हमारे देश में आप लोगों ने देखा होगा रिवर के नाम मैक्सिमम आप लोगों को जो है आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि देवियों के नाम पर रखे हैं, मतलब मतलब एक तरीके से आप लोग बोलते हैं स्त्री के नाम पर रखे गए हैं। तो हमारे समाज में एक स्त्री का एक प्रतिगुदन आप लोगों को एक पर्टिकुलर एक स्थान देखने को मिलता है, एक रेस्पेक्ट दी जाती है। तो वहाँ भी एजुकेशन जो है काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है। तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझ सकते हैं। ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों को काम आती है हमेशा, जब भी आप लोग कोई पेपर देते हैं और आप लोग ज़िंदगी में कुछ भी एक नई अचीवमेंट करने की कोशिश करते हैं, तो ये सारी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो थी यहाँ पर बेसिक चीज़ें, कुछ छोटी छोटी बातें। अब डिटेल में कुछ बड़े आर्टिकल देखेंगे, फिर वीडियो के एंड में कुछ छोटे आर्टिकल देखेंगे। और जो भी आर्टिकल मैं डिस्कस करूंगा, अब जो लेंथी आर्टिकल होंगे उनको थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान से सुनना है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि उनके एंड में क्वेश्चन भी होंगे, उनके क्वेश्चन के आंसर दोगे तो आप लोगों को मजा आएगा सुनने में, तो आप लोगों को मजा आएगा तो आप लोग कॉन्फिडेंस भी आएगा फिर, ठीक है। और वही राहुल गांधी वाली बात, मैं ये मज़ा सबको देना चाहता हूँ, ठीक है। <laughs> और वो कैसे मिलेगा? वो मिलेगा जब आप लोग लेक्चर को अच्छे से सुनेंगे, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, बेसिक इन्फॉर्मेशन भी बताऊंगा कई सारी। कर्नाटका जो है उसके अंदर अभी जो आयरन ओर है, आयरन ओर मतलब जहाँ से लोहे का जो बेस निकाला जाता है या फिर रॉ मटेरियल बोलो आप लोगों को निकाला जाता है, कच्चा लोहा निकाला जाता है, उसमें जो बेसिकली काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर जो आयरन ओर थी उसका जो अभी यहाँ पर उसके अंदर से जो खनन होता था वो बंद कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने या फिर लिमिटेड कर दिया था। अब से अब से फिर से उसको बढ़ाया जा रहा है। रीज़न क्या है अभी उसके बारे में बात करेंगे। कर्नाटका जाता है सुप्रीम कोर्ट के पास में, सुप्रीम कोर्ट के पास में जाके बोलता है मोटा भाई हमारे बच्चे जो हैं भूखे मर जाएंगे, अगर आप हमारी जो बैन लगा रखा है हमारे यहाँ पर खनन के ऊपर, अगर उसको अलाउ नहीं करोगे तो हमारी अर्थव्यवस्था जो है, इकोनॉमी जो है वो बढ़ेगी नहीं। तो इसकी वजह से मोटा भाई होगा क्या, हमारे यहाँ के जो बच्चे हैं उनको हम लोग जॉब नहीं दे पाएंगे, और उनको जॉब नहीं दे पाएंगे तो बहुत सारी दिक्कतें और भी आने वाली है ज़िंदगी में। वैसे ही कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है हम लोग अब तक उभर नहीं पा रहे हैं। रसिया और यूक्रेन की लड़ाई हो गई और उसकी वजह से दिक्कतें हो गई हैं। तो मोटा भाई यार थोड़ा सा रिलैक्स दे दो। मोटा भाई को लगा कि बात तो यार सही बोल रहे हैं, ठीक है। तो मोटा भाई ने सोचा कि ठीक है कुछ करते हैं। तो उसी के चलते अभी क्या किया गया मोटा भाई के द्वारा, मोटा भाई के द्वारा यहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए ताकि लोगों को जॉब भी मिले, तो यहाँ पर जो एक प्रतिबंध लगा रखा था वो प्रतिबंध हटा दिया है, मतलब कंप्लीटली नहीं हटाया, लिमिटेड एक तरीके से थोड़ा सा अलाउ कर दिया है। पहले 28 जो मिलियन मीट्रिक टन था उसको 35 कर दिया है, ठीक है। कुछ पर्टिकुलर रीजन की बात की जा रही है, जैसे यहाँ पर बालारी वाला रीजन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर कुछ कुछ रीजन में इनके द्वारा, जैसे कि यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये हो गया यहाँ पर चित्रदुर्ग, इसी के साथ में यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा तुमकुरु। तो ये पर्टिकुलर रीजन में जो सात था रीजन यहाँ पर इसको बढ़ाकर पंद्रह कर दिया ताकि थोड़ी सी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो यहाँ पर बढ़ जाए। तो मोटा भाई ने अपना काम कर दिया, तो मोटा भाई ने अपना काम कर दिया, पर लेकिन जो भी चीज़ें की जाती है ना यार, आप लोग सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा काम क्यों किया, मोटा भाई ने ऐसा काम क्यों किया कि आप लोगों का जो इस तरीके से काम चल नहीं रहा है और यहाँ पर एक तरीके से प्रतिबंध लगा दिया। तो कोई ना कोई बदतमीजी काटी होगी ना जो मोटा भाई को पसंद नहीं आई, तो मोटा भाई ने इसलिए आप लोगों के ऊपर बैन लगा दिया। तो इसीलिए यहाँ पर ये बातें बोली जा रही है कि जो बदतमीजी काटी है अब वो बदतमीजी रिपीट नहीं होनी है, ठीक है। तो एक तो बदतमीजी रिपोर्ट नहीं होनी है, पॉइंट नंबर वन। अब जितना अलाउ किया जा रहा है उसको आप लोगों को ढंग से एंजॉय करना है, ठीक है, यानी कि उन चीज़ों को अच्छे से आप लोगों को लेकर चलना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब ये बैन लगाया गया था, ये आज की बात नहीं है, ये बहुत पुराने समय की बात है। पुराने समय मतलब दो हज़ार दस की। दो हज़ार दस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, यहाँ पर जो माइनिंग कंपनी थी यहाँ पर उसको शट डाउन कर दिया था और सीबीआई को यहाँ पर ये केस पहुंचा था। तो सीबीआई ने इनिशिएट किया था, इसके चलते फिर यहाँ पर दो लोकायुक्त के द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी। उसके बाद में पता चला कि लगभग सात सौ के करीब गवर्नमेंट ऑफिशियल भी यहाँ पर इसमें संलिप्त पाए गए थे, इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर जो कि इलीगल माइनिंग स्कैंडल चला रहे थे। तो जब ऐसी चीज़ देखने को मिलती है अब क्या ही बोले। तो सुप्रीम कोर्ट को लगा कि यार ये तो पूरा का पूरा परिवार ही बर्बाद है, यानी कि एक तरीके से ना बोले कि ये पूरा परिवार ही मतलब एक तरीके से अलग डायरेक्शन में चल रहा है, इनको तो कुछ सबक सिखाना पड़ेगा। तो पूरा परिवार मतलब पूरे का पूरा सिस्टम ही भ्रष्ट हुआ बैठा है। तो उस टाइम पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक कमेटी बनाई गई जिसको बोला गया यहाँ पर सेंट्रल इंपावरमेंट कमेटी।
मतलब एक तरीके से सेंट्रल एम्पावरमेंट या फिर सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी आप लोग इसको बोल सकते हैं। उसके द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और उस रिपोर्ट के बेस पर यहाँ पर बोला गया कि भाई साहब इन्होंने तो अतकी मचा रखी यार, इतनी खुदाई तो चूहे भी नहीं करते जितनी खुदाई इन्होंने इलीगल तरीके से कर रखे हैं। चूहे कहीं से कहीं से कहीं पर जम्मू से है ना, कहीं पर ये छेद खोलकर किधर से किधर निकल जाते हैं। तो वही बातें देखने को मिली सुप्रीम कोर्ट को। तो इनके द्वारा इलीगल तरीके से जो अतकी मचा रखी थी वहाँ पर, तो उसको फिर इनके द्वारा लिमिट कर दिया गया कई जगह और उनको अलग अलग कैटेगरी में डाल दिया। तो सुप्रीम कोर्ट ने टोटल मिलाकर 2012 के करीब यहाँ पर ये कैटेगरी बना दी। तो इसमें कैटेगरी इनके द्वारा कई सारी कैटेगरी बनाई, लगभग 18 कैटेगरी। तो 18 कैटेगरी जो बनाई उनको ए बी सी डी करके इन्होंने नंबर दिया। सुप्रीम कोर्ट को लगा कि इनको वैसे तो समझ में नहीं आएगा, तो इनको थोड़ा सा आसान भाषा में समझाते हैं। ए बी सी डी तो कम से कम आती होगी सबको। तो ए का मतलब है काफ़ी अच्छी यहाँ पर खनन जो है उल्टी सीधी हरकतें काफ़ी कम हो रहा है, बी का मतलब थोड़ा हो रहा है, सी का मतलब इस तरीके से इन्होंने इसको नंबरिंग दे दी। तो अभी यहाँ पर उसी कैटेगरी में इनके द्वारा काम किया जा रहा है कि इसको कैसे सुधारा जाए, तो इसके ऊपर कैसे काम किया जाए, तो उसको लेकर यहाँ पर चल रहे हैं। अब एक इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं थोड़ा सा यहाँ पर कवर करूंगा जो कि बैकग्राउंड है, टॉपिक के अंदर नहीं है, वो एक्स्ट्रा है इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए। कोई आप लोगों से पूछ ले जो आयरन ओर होती है वो कितने तरीके की होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को, और ये जो तरीका होता है इसके बेस पर जो हम लोग चेक करते हैं तो कैसे पता चलता है कि इसके अंदर कितना माल है, माल मसाला कितना है, ठीक है। उन्हें मतलब मूवी में आप लोगों ने देखा और पाउडर लेके आया, कितने खोखे लेके आया, ठीक है। तो खोखे में कितना माल है तो माल आप लोगों को यहाँ से पता चलेगा। तो यहाँ पर मैग्नेटाइट हो गया, हेमेटाइट हो गया, इसी के साथ में यहाँ पर सिडराइट हो गया और यहाँ पर लेमोनाइट हो गया। तो ये एक ही परिवार के अलग अलग चार लोंडे हैं, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। ये जो लोंडा है ये पहले आईआईटी क्लियर किया इसने और उसके बाद में UPSC क्लियर किया और भाई साहब जो है जिंदगी से कलेक्टर के मजे ले रहा है, ठीक है। ये सेकंड वाला जो है <clears throat> इसने अपना स्टेट पीसीएस क्लियर कर लिया और स्टेट पीसीएस क्लियर करके ये भी अपनी ज़िंदगी के मजे ले रहा है। तीसरे वाला जो है ये भाई साहब जो है ये एसएससी क्लियर करके ये अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहा है। और चौथे वाला जो है यहाँ पर ये हो सकता है कि इसने ये तो पुलिस वगैरह कोई एग्जाम निकाल लिया, और ऐसा भी हो सकता है कि इसकी जॉब नहीं लगी। ये उस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि आप लोगों को जो मैंने बताया इन्होंने जितनी मेहनत करी उसके बेस पर इनको जॉब मिल गई। मैं यहाँ पर किसी पर्टिकुलर पोस्ट को डिग्रेड नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि कितनी मेहनत करने पर कितनी जॉब मिलती है। यानी कि एक इंसान जो है अगर वो डेली दौड़ रहा है, उसको अपना वेट कम करना है, तो वो डेली रनिंग कर रहा है, तो रनिंग करते करते उसका वेट कम होगा। एक ऐसा है कि कुछ कम दौड़ रहा है, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर किसकी कितनी इंपॉर्टेंस है वो पता चलेगा। तो एक IAS है, आप शादी में जाओ और वहां पर पता चले एक दूल्हा है, उसकी शादी हो रखी है, उसका दोस्त IAS है, वो आ गया वहां पर, बस अब दूल्हे की इज्जत फीकी पड़ जाएगी जैसे IAS आएगा वहां पर, सब बोलेंगे अरे यार IAS है, उसके ऊपर नजर रहेगी सबकी। तो ये आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलती है। तो अक्सर जब शादी में जाते हो ना, लोग पूछते हैं भाई क्या कर रहे हो, तो औकात नापते हैं कि अभी भी बेरोजगारी घूम रहे हो, हैं, अभी भी वेलापंथी कर रहे हो, हैं, अब तक नौकरी नहीं लगी ना, तो आप लोगों के जो जख्म होते हैं उन पर नमक छिड़क रहे होते हैं वो लोग। तो आप लोगों को ये चीज़ें समझनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो मैग्नेटाइट है वो IAS ऑफिसर है, क्यों? क्योंकि उसके अंदर आयरन का कंटेंट जो है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा।
सेवेंटी के करीब, ठीक है। ये सॉरी ये है यहाँ पर, ये नीचे पहुंचा दिया, ठीक है, नीचे जो पहुंचा दिया यहाँ पर, इसके अंदर आप लोगों को सेवेंटी टू देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट के अंदर आयरन का कंटेंट सबसे ज़्यादा है, तो ये क्या हो गया, ये आइसोप्सर हो गया। यहाँ पर क्या हो गया, ये हेमेटाइट। तो यहाँ पर पहले है एम, याद रखिएगा, फिर है एच, ठीक है। तो इस तरीके से आप लग सकते हैं एम एच एस और एल, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा हो गया ये हेमेटाइट, इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा सेवेंटी परसेंट। तीसरा यहाँ पर लेमोनाइट, इसके अंदर 59 परसेंट, और चौथा यहाँ पर यह है बेसिकली सिडराइट, इसके अंदर 48 परसेंट। तो जिसके अंदर आयरन का कंटेंट जो है जितना ज़्यादा देखने को मिलेगा, वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो है वो इतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों को नजर आएगा, उसके अंदर से उतना ही लोहा निकाला जा सकता है, इसीलिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सारे के सारे फॉर्मूले भी यहाँ पर दे दिए, थोड़ा सा केमिस्ट्री में आप लोगों का इंटरेस्ट है तो आप लोग इसको भी देख सकते हैं। टीचर के बारे में <laughs> केमिस्ट्री से टीचर थे मेरे केमिस्ट्री के अलेवेंथ और ट्वेल्थ में, केमिस्ट्री की इतनी नॉलेज थी, इतनी नॉलेज थी भाई साहब, मतलब शायद ही किसी को होगी। पर बताऊं, मतलब आप लोग बोलोगे टीचर्स डे वाले दिन कैसी बात बोल रहा हूँ, पर सबसे जो बुरी कंडीशन थी वो थी कि वो बच्चों को ढंग से समझा नहीं पाते थे। मतलब उन्हें आई क्लास में और बस लिख के चले गए, किसी को समझ में आ रहा आ रहा है, नहीं समझ आ रहा तो अपने घर जाके पढ़ लेना, वो वाली चीज़ थी। तो केमिस्ट्री में बड़ी खस्ता हालत थी उनकी, मतलब उनकी नहीं बच्चों की कर रखी थी उन्होंने, उनकी तो बढ़िया थी, वो तो प्रोफेसर बने बैठे थे। तो ये कंडीशन देखने को मिलेगी। तो टीचिंग एक्चुअल में एक ऐसा हुनर है कि टीचिंग से ये नहीं पता चलता कि टीचर की नॉलेज कितनी है, वो नॉलेज टीचर की कितनी है उससे कोई मतलब नहीं है, वो अपनी नॉलेज को बच्चों को कितना डिलीवर कर रहा है वो टीचिंग होती है। अगर मान लीजिए मेरे पास में जैसे लिमिटेड नॉलेज है, ठीक है, दो चार शब्द जानता हूँ मेरे पास में, पर मैं आप लोगों को दो चार शब्द समझा पा रहा हूँ तो आप लोग डेली सुनने आ जाते हो, ठीक है। पर लेकिन पता चला कि मैं हज़ारों शब्द जानता हूँ और मैं पांच शब्द भी आप लोगों को नहीं बता पाता हूँ ढंग से, और आप लोगों को लगता है यार ये तो कुछ समझ में ही नहीं आया, पूरा लेक्चर सुन लिया कुछ समझ में ही नहीं आया। ऐसा लगता है आप लोगों को पूरे लेक्चर में इतने सारे आर्टिकल कवर करता हूँ मैं, आप लोगों की छोटी न्यूज़ कवर करता हूँ, इंपॉर्टेंट न्यूज़ कवर करता हूँ, इसके अंदर क्वेश्चन भी आप लोगों के डिस्कस कराता हूँ, मैप बेस्ड क्वेश्चन भी कराता हूँ, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी भी कराता हूँ, आप लोगों को वोकेबलरी भी कराता हूँ, मतलब इतनी सारी चीज़ें रहती है इसके अंदर में। कहीं पर ऐसा लगता है कि यार ये चीज़ जो है मतलब एक तरीके से समझ में नहीं आई बिल्कुल भी, ठीक है। हो सकता है थोड़ा बहुत डाउट हो कहीं पर, वो आप लोग पूछ लेते हो, पर लेकिन कि बिल्कुल ही समझ में नहीं आई, सर से उतर गई। भाई साहब केमिस्ट्री में ये हाल रहता था हमारा, ठीक है। ऐसा लगता था कि कई बार <laughs> इससे अच्छा तो यार पढ़ाई ना अगर, तो वो वाली चीज़ें। तो ज़रूरी है कि एक तरीके से इंसान को उसमें इंटरेस्ट भी आना चाहिए, ऐसे नहीं कि ज़बरदस्ती टीचिंग टीचिंग में चले गए। तो ये चीज़ें है। अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अगर बात करें आप लोगों से पूछ ले हमारे देश में कहाँ पर ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं उसके बारे में कोई पूछ ले, तो 95% जो टोटल रिजर्व है आयरन ओर का वो हमारे देश में उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, गोवा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, यानी कि इन राज्य में आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि टोटल 95, 95% आयरन ओर जो है वो आप लोगों को यहाँ पर पाई जाती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। एग्जाम में डायरेक्ट आप लोगों से पूछा जाता है। और अगर इन एरिया से आप लोग आते हैं, अच्छा कौन कौन है जो इन एरिया से आता है बताइए आप लोग जरा।
तब आप लोग और अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। और मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट कैसे है ये। इस, इसके इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आप लोगों को बताऊं, अभी आप लोग समझेंगे मैंने आप लोगों को ये क्यों बोला, ये इंपॉर्टेंट क्यों है। आप लोग देखें यहाँ पर UPSC मेंस में 2020 में क्वेश्चन पूछा गया। क्या पूछा गया यहाँ पर? ये पूछा गया कि प्रेजेंट लोकेशन आप लोगों को बतानी है आयरन और इसी के साथ में स्टील की जो इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो उनके सोर्स हैं, रॉ मटेरियल हैं, एग्जाम्पल के साथ में आप लोगों को बताना है। तो आंसर राइटिंग का क्वेश्चन आप लोगों का बन गया। UPSC ने 2020 में पूछा आप लोगों से क्वेश्चन। तो इससे आप लोगों को मैं बोलता हूँ कि जो लोकेशन आप लोगों को बताई जाती है उनकी इंपॉर्टेंस आप लोगों को समझ में आएगी, तभी आप लोग चीज़ों को ढंग से अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि हाँ यार ये चीज़ क्या है। जो माइनिंग वाइनिंग के बारे में बात कर रहा हूँ, 18 में आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछ लें यहाँ पर। इंटरेस्टिंग देखो, राजस्थान में बोला गया यहाँ पर, ठीक है, ये बोला गया यहाँ पर एक अगर स्टेटमेंट के बारे में आप लोगों से पूछे कि यहाँ पर क्या पूछा गया कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है, और पूछा गया कि इज करेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। तो इसके चलते आप लोगों से पूछा गया, तो आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन जो है कई बार आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलते हैं जिसमें लोकेशन झारखंड में क्या पाया जाता है, ठीक है, यहाँ पर क्या पाया जाता है, तो बेसिक चीज़ें आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं, राजस्थान में क्या पाया जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के माइंड में क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कह रहा हूँ कि आप लोगों को जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो आप लोगों को पता रहनी चाहिए। तो बोला गया कि 95% जो है आयरन ओर जो है वो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है। तो ये बेसिक चीज़ें होगी आप लोगों के सामने। तो आयरन ओर आप लोगों के समझ में आ गई, जो कि आप लोगों को समझ में आनी चाहिए, इसमें कोई डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। अभी यहाँ पर इसी आयरन ओर को और ज़्यादा निकाल सकते हैं, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर है बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट की, और उसको यहाँ पर बढ़ाने की बात की गई है, तो सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया है। यहाँ पर जब भी आयरन ओर की जो भी यहाँ पर ये खान है, ये खुदान है, जहाँ से आयरन ओर जो बांटा जाएगा, इसमें रिश्तेदारी नहीं चलेगी भाई साहब, इसमें ई ऑक्शन करना पड़ेगा। ई ऑक्शन मतलब एक तरीके से इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ऑक्शन करना पड़ेगा। जो बिडिंग यानी कि बोली लगाने वाले हैं वो अपना बोली लगाएंगे और उसके बेस पर फिर उनको आयरन ओर मिलेगी जो कि यहाँ से रॉ मटेरियल निकाल के लेकर जाएंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो ई ऑक्शन प्रोसीजर के थ्रू यहाँ पर ये चीज़ें कंडक्ट कराई जानी चाहिए, इसको फॉलो करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, वरना सब जो है अपने घर वालों को टेंडर दे देंगे सारे के सारे और बोलेंगे एंजॉय करो, इतना मेरा कट है इसमें, वो घर पहुंचा देना, अपनी भाभी के अकाउंट में पहुंचा देना, अपने पापा के अकाउंट में पहुंचा देना, अपनी मम्मी बहन के अकाउंट में, भाई के अकाउंट में पहुंचा देना। ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसका मतलब क्या है, ये सारे करप्शन के तरीके होते हैं, इसी को आप लोग बोलते हैं बेसिकली भाई भतीजावाद करना, ठीक है। तो ये पॉलिटिक्स में तो आप लोगों को देखने को मिलता ही है, पर यहाँ कम से कम न हो जो कि रॉ मटेरियल है, वरना लोग जो हैं अगर इस तरीके की हरकतें करेंगे तो फिर यहाँ पर उसका रिसोर्सेज का ढंग से यूटिलाइजेशन नहीं होगा। बिल्कुल जनरल साइंस जो होती है वहाँ पर आप लोगों से कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मिनरल मिनरल जो मिनरल होते हैं वो कितनी कैटेगरी में आते हैं, तो ये मेटेलिक और नॉन मेटेलिक कैटेगरी में आते हैं। तो फेरस, नॉन फेरस, इसी के साथ में फ्यूल मिनरल और अदर जो नॉन मेटेलिक मिनरल्स, तो इस तरीके से इनको डिवाइड किया जाता है। तो एक छोटी सी स्लाइड भी डाल दी है जो कि आप लोगों को पीपीटी मिल जाएगी, जिससे मेटेलिक और नॉन मेटेलिक को डिटेल में पढ़ाया गया है, ठीक है। तो हल्का सा एक बार इसके ऊपर नजर डाल लेना, क्योंकि ये पॉइंट्स ऐसे होते हैं कई बार इनके ऊपर छोटे छोटे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो मुझे लगा ये डिवीजन आप लोगों को मिल जाएगा, तो एक बार नजर आकर इसके ऊपर डालोगे तो आप लोग इनको लंबे समय तक याद रख पाओगे, और एक बार नहीं कम से कम दो बार इनको गो थ्रू हो जाना, ताकि जो जनरल क्वेश्चन बनते हैं उनको आप लोग अटेम्प्ट कर सको।
एक और छोटी सी बात यहाँ पर, अगर आप लोग जाकर यहाँ पर जो सर्च करोगे कोल, ठीक है, तो कोल के बारे में कई सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बता रखी है आप लोगों को, इनको जाकर आप लोग देख लेना, इसमें भी बहुत सारी बेसिक चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से आप लोगों के लिए कई बार जो क्वेश्चन होते हैं उनसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आप लोग देखते हैं, यानी कि टॉपिक जो है जो भी आप लोगों को डाउट लगा करे इनको जाकर आप लोग सर्च कर सकते हैं, तो इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाती है। कोयले के बारे में अलग से डाला था मैंने एक पूरा इसमें, ठीक है, तो उसको आप लोग एक बार देख लेना, तो जिससे कि आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं। एक सेकेंड रुको यार, मुझे मिल नहीं पा रहा है वो। जैसे आप लोगों को जब सर्च करने की बात है तो आप लोग देखें यहाँ पर, जैसे कि कोल लिखा आप लोगों ने, तो यहाँ पर सर्च करिए कोल के जहाँ जहाँ सोर्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे छोटे छिपा हुआ नीचे, तो यहाँ पर जब आप लोगों ने कोयले के बारे में, तो पूरा कोयले के बारे में इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कर रखी है। जीएस पेपर थ्री में पूरा टॉपिक कवर कराया जाता है आप लोगों को यहाँ पर। ये पूरा कोयला क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, कितने तरीके से आप लोग इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर ये पिट हो गया, लिग्नाइट हो गया, बिटनस, सब बिटनमेटस, इसी सब बिटनमस, इसी के साथ में एंथ्रासाइट। तो ये पूरी कोयले के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन है। तो इस तरीके से आप लोग इसके साथ में कनेक्ट करके देख सकते हैं। तो कई बार आप लोगों से यहाँ से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, बड़े ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अभी डिटेल में मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पर, इसको वीडियो को पॉज कर कर इस क्वेश्चन का आंसर दो। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोग इसका आंसर जरूर दोगे। यहाँ पर बोला जा रहा है सारों के नाम लिख दें यहाँ पर, जो भी अभी आप लोगों को बताया, और बोला है कौन सा पेयर करेक्ट है। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। इसका आंसर जो है ऑलरेडी पीपीटी में आप लोगों को मिल गया है और अभी मैंने पढ़ाया भी है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर जो ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये पूछा गया कि इंडिया के जो स्टेट हैं, स्टेट गवर्नमेंट जो है do not have the power to auction the non coal mines. अभी मैंने आप लोगों को बताया कि स्टेट गवर्नमेंट वहां पर गई है, यानी खुद स्टेट गवर्नमेंट गुहार लगा रही है, तो इसका मतलब स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो गई यहाँ पर। Andhra Pradesh and Jharkhand do not have the ये गोल्ड माइन, ठीक है। तो ऐसा बोला है गोल्ड माइन है नहीं यहाँ पर, ऐसा आप लोगों को लगता है कि वहाँ पर नहीं होगी, क्योंकि मैक्सिमम रॉ मटेरियल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जैसे आप लोग देखते हैं यहाँ पर गोल्ड एंड सिल्वर प्रोडक्शन, तो ये मैप पर आप लोगों को यहाँ पर दिखा दिए, तो ये आप लोगों के सामने लोकेशन हो गया। राजस्थान के अंदर भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक बोला गया राजस्थान में आयरन ओर नहीं है। राजस्थान में अगर राजस्थान से आते हैं आप लोग तो यहाँ पर लोकेटेड है, ये है बेसिकली भीलवाड़ा के अंदर में। तो इस तरीके से अगर स्टेट पीसीएस के अंदर आप लोगों को ये क्वेश्चन इतने फ्रीक्वेंटली देखने को मिलते हैं, ऐसा लगता है कि वो लाल टपकाए बैठे रहते हैं कि बस पूछ ले कहाँ कहाँ से फटाफट क्वेश्चन निकाल निकाल के लाए। न्यूज़ में आ गया तो और दबा दबा के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे। तो ये जो भी बातें हैं सारी आप लोगों के माइंड में क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से टॉपिक को कवर करो। और आंसर राइटिंग के लिए भी आप लोगों के सामने अब तो क्वेश्चन आ गया ना, तो ये क्वेश्चन आप लोगों को मिल गया, UPSC ने ऑलरेडी यहाँ पर पूछ रखा है, तो ये आप लोगों के लिए और अच्छा हो गया। एक क्वेश्चन और है यहाँ पर, जो स्लाइड मैंने आप लोगों को दिखाई है इसी का क्वेश्चन है यहाँ पर, नॉन मेटेलिक, मेटेलिक और नॉन मेटेलिक के बारे में पूछा गया है।
तो अबव स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है, तो ये आप लोग को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। इसका भी आंसर पूरा बता दिया है और यहाँ पर ये पूरी स्लाइड आप लोग देख लेना, आंसर सी हो गया। इससे आप लोगों को पूरी चीज़ों का पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी वही है, पढ़कर सुनाऊंगा और आप लोग पढ़ोगे, एक ही बात है। तो यहाँ पर ये सारी इसके अंदर लिखी हुई है, एक पॉइंट टू पॉइंट। बाकी सारे नोट्स जो हैं वो आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करा दिए, जो भी बातें मैंने बोली हैं सारी की सारी बातें जो हैं आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। जो ये मैंने बताया यहाँ पर, इसका भी नोट्स है आप लोगों के सामने, तो कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। बाकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होगी। तो टॉपिक को ऐसे तैयार करो कि आंसर राइटिंग भी हो गया, ठीक है। इसी के साथ में आप लोगों ने एमसीक्यू भी प्रैक्टिस कर लिया और इसी के साथ में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कोयले वोयले के बारे में भी हम लोगों ने देख ली। तो इसको कहते हैं ढंग से पढ़ाई करना, इसको कहते हैं UPSC के लिए पढ़ाई करना। जब आप लोग ऐसे पढ़ाई करोगे तो तब जाकर आप लोग जो है एग्जामिनेशन हॉल में जाकर बैठोगे, और जब आप लोग एग्जामिनेशन हॉल में जाकर बैठोगे तब आप लोग ऐसे मैसेज करोगे कि सर मज़ा आ गया पढ़ने में, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन देने में। तो इसलिए आप लोगों को बोलता हूँ हमेशा कोशिश करो कि प्रॉपर वे में अपनी पढ़ाई को लेकर चलो, ताकि अच्छे से अपनी स्टडी को एक सही डायरेक्शन देकर चल सको। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात और बोलूँगा यार मैं यहाँ पर, आप लोग जो हैं जो भी पूरा वीक में पढ़ते हो ना, सैटरडे संडे में बैठकर उसका रिवीजन कर लिया करो। एक बच्चा कह रहा है कि सर संडे में वोकेबलरी नहीं दी, मैं पूरी दिन आप लोगों को छः के छः दिन वोकेबलरी देता हूँ, ठीक है। वो वोकेबलरी आप लोग कंप्लीट कर पाते हो, संडे में इसलिए नहीं देता हूँ ताकि संडे में आप लोग बैठकर प्रैक्टिस कर सको, अपनी चीज़ों को रिवाइज कर सको, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इसके पीछे बेसिक रीज़न रहता है कि जो खा लिया उसको पचाना भी तो है ना, अगर पचाओगे नहीं, खाए खाए जाओगे तो पेट खराब हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम को करना है ताकि जो पढ़ाया जाता है पूरे वीक में, क्या वो सारी चीज़ें याद रहती हैं आप लोगों को? अगर हाँ तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। तो इस तरीके चीज़ों को लेकर चलनी है और फीडबैक जरूर दिया करो। एक बच्चा कह रहा है सर <laughs> वो चीज़ मुझे पर्सनली अच्छी लगी। यहाँ पर आप लोग देखते हैं, यहाँ पर एक बच्चे के द्वारा लिखा गया कि सर कि वीडियो जो है डबल डबल अपलोड क्यों कर दी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखिए, इनके द्वारा जो लिखा गया था कि एक इनके द्वारा था शायद किसी और के द्वारा, हम्म, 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 मैं वो लगाना भूल गया। उनके द्वारा लिखा गया कि सर थैंक यू वीडियो को फिर से अपलोड करने के लिए, क्योंकि जो पहली बार वीडियो अपलोड की गई थी वो खुली नहीं थी, इनअप्रोप्रिएट यूट्यूब ने उसको बता दिया। फिर से अपलोड करिए, पहले वाली फिर मैं जो है डिलीट कर देता हूँ। मैंने कहा दो दो चलती रहेंगी फिर कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो कई बार यूट्यूब इनअप्रोप्रिएट बताता है और खोलते हैं तो तीन बार में उसमें पूछता है कि हाँ कि हाँ खोलने देना है नहीं खोलने देना है, ठीक है। तो ऐसी ऐसी हरकतें होती हैं। और कल तो बहुत ही ज़्यादा और भी चीज़ें कुछ हो गई थी मेरे साथ में, कभी किसी दिन फिर शेयर करूँगा। कल जो है चैनल जो है ज़रा ज़रा सा बचा, ठीक है। कोई पासवर्ड को हैक करने की कोशिश कर रहा था, मैं मैंने स्क्रीनशॉट भी लिया उसके, मतलब पासवर्ड मैंने चेंज कर दिया और पासवर्ड को चेंज करने के बाद भी ये बता रहा है कि अभी भी अकाउंट जो है वो रिस्क पर है। फिर मैंने जहाँ पर भी मोबाइल में, लैपटॉप में, दोनों लैपटॉप में जहाँ जहाँ पर भी मतलब कि वो आईडी थी, वो लॉगिन थी, उसको लॉग आउट किया। मैंने कहा तो पता चला यहाँ पर पूरा अकाउंट ही उड़ा घूम रहा है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो पता नहीं मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी, लोग जो है बहुत ही अलग तरीके की चीज़ों को ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को खुद को अपने आप को सिक्योर रखना पड़ेगा, वरना नहीं इंसान जो है कहीं पर भी आप लोगों के लूप होल मिले वहीं पर ही आकर जरा सी देर में अपना काम करके निकल जाएगा। तो आप लोगों की ज़िंदगी में सिक्योरिटी क्या होनी चाहिए वो आप लोगों को पता होनी चाहिए, उसके ऊपर आप लोगों को फोकस देना है, क्योंकि किसी और को उस चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आप लोगों को अपनी सिक्योरिटी अपने हाथ में रखनी है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो इसको आप लोग थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ये एक ऐसा न्यूज़ आप लोग बोल सकते हैं जो कि रिसेंटली अभी ऑल ओवर वर्ल्ड में इसके बारे में बातें की गई और दुनिया भर के आर्टिकल छपे, Indian Express में नहीं ओनली हिंदू के अंदर भी आर्टिकल छपे कि यूनाइटेड नेशन के अंदर जिंगजियान वाला जो रीजन है उसके बारे में बोला कि यहाँ पर क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हो रहा है। मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर यह कि इंसानों को बड़े ही गलत तरीके से ट्रीट किया जा रहा है यहाँ पर। और चाइना एक ऐसा इंसान है जो कि दोगला इंसान लगता है मुझे। भाई साहब चाइना ऐसी हरकतें करता है, पाकिस्तान को बोलता है मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, मैं मुस्लिमों का भी दोस्त हूँ, ठीक है, और खुद अपने यहाँ पर मुस्लिमों को नमाज तक नहीं पढ़ने देता वो इंसान, ठीक है। मतलब उनको अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करता है कंप्लीटली, उनको उनके रिलीजियस अफेयर भी नहीं करने देता है। जो यहाँ पर ये कम्युनिटी पाई जाती है बहुत बुरी कंडीशन में रहते हैं, इनको उगर कम्युनिटी आप लोग बोलते हैं। तो ये आज की डेट में इतना ज़्यादा अत्याचार इनके ऊपर हो रखा है कि यूनाइटेड नेशन यानी कि यूएन के अंदर इनके बारे में बात की गई कि उइगर जो कम्युनिटी है, जो कि एक, एक लिमिटेड मुस्लिम कम्युनिटी आप लोग बोल सकते हैं, उसके ऊपर इतना अत्याचार कैसे कर सकता है यहाँ पर चाइना। आप लोगों को पता नहीं होगा, इनके घरों में से लोगों को निकाल निकाल कर एक को अलग रीजन में ले जा ले जाकर इनको लापता कर दिया जाता है, मार दिया जाता है और उसका पता भी नहीं चलता है कहाँ पर है। उनको डिटेंशन कैंप में रखा जाता है, कभी अपने घर वापस भी नहीं पहुंच पाते हैं। ऐसी भी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, तो इसको आप लोग थोड़ा देखिएगा। ये वैसे दोनों इंग्लिश में हो गया, हिंदी में हो गया, एक इंग्लिश में होना था, एक हिंदी में होना था, ठीक है। तो ये चलिए इसको मैनेज कर लेना। तो अभी मैं आप लोगों को कुछ बातें बताऊंगा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। उइगर कम्युनिटी जो है वो चाइना का एक रीजन है, जिसको मैं मैप में भी आप लोगों को दिखाऊंगा। ये पर्टिकुलर रीजन आप लोग देखते हैं यहाँ पर, इसको जिंगजियान वाला रीजन बोला जाता है, ठीक है। तो जिंगजियान वाला जो रीजन है यहाँ पर उइगर कम्युनिटी जो है काफ़ी लार्ज स्केल पर पाई जाती है। फिर चाइना को यहाँ पर बहुत सारा रॉ मटेरियल देखने को मिला, तो उनको लगा यार रॉ मटेरियल यहाँ से निकालना है। तो भाई साहब यहाँ पर उन्होंने क्या किया, यहाँ पर उन्होंने अपने लोकल एरिया को लोगों को लाकर बचाना बसाना स्टार्ट कर दिया। चाइना की एक टैक्टिक्स देखी आप लोगों ने, जहाँ पर चाइना को लगता है अपना दबदबा दिखाना है, वहाँ पर अपने लोगों के घर बना देता है। उसने भूटान की टेरिटरी में जाकर अपने घर बना दिए। तो यहाँ पर भूटान बोलने लगा ये क्या कर रहे हो भाई, तो उन्होंने बोला ये मेरी टेरिटरी है, क्यों? क्योंकि मेरे लोग रहते हैं। बोला सही है बेटा, तुम कल को अभी हमारे मतलब उसकी ज़मीन में आकर यहाँ पर हमारी ज़मीन में बनाकर घर बोले हमारे लोग हैं, कल को हमारे घर में आके बोल लेना, ठीक है, हमारे संडास को बोलना, हम संडास करने जाए तुम्हारा चाइनीज़ बैठा है वहाँ पे कि मैं अपने संडास में बैठा हूँ, ठीक है, ऐसे थोड़ा ना काम चलेगा। तो ऐसी हरकतें चाइना वाले करते हैं। तो अभी यहाँ पर इनको रॉ मटेरियल मिलता है काफ़ी लार्ज स्केल पर, तो इसके चलते ये चाहते हैं ये कम्युनिटी यहाँ से हट जाए। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह कि इनको फोर्सफुली असोल्ट किया जाता है, सेक्सुअली असोल्ट किया जाता है इनको, मतलब बहुत ही बुरी कंडीशन है यार, इंसानों की तरीके से ट्रीट ही नहीं किया जा रहा है। और वही पाकिस्तान जो है बार बार उसी चाइना की गोद में बैठता है, और वही चाइना बार बार बोलता है कि पाकिस्तान जो है मेरा लंगोटिया यार है, हालांकि पाकिस्तान ज़्यादा बोलता है, चाइना कम बोलता है, और वही बोलता है कि मैं मुस्लिम कम्युनिटी का दोस्त हूँ। और आप लोग जो खासकर ओ आई सी है ना, जिसको ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन आप लोग बोलते हैं, उसका भी दोगला चेहरा आप लोगों को देखने को मिलेगा।
इंडिया के अंदर कोई छोटा सा इंसिडेंट हो जाए तो भाई साहब वो तड़क भड़क कर बोलते हैं, ठीक है। आप लोगों को देखने को मिलेगा आर्टिकल 37 हटाना या फिर नहीं हटाना या फिर कुछ भी करना, ये हमारे देश की फिजिकल बाउंड्री के अंदर आता है, तो हमारा खुद का एरिया है, तो हम लोग उसके साथ में कुछ भी करें तो हम लोग वहाँ पर ऐसा तो नहीं कुछ गलत कर रहे हैं, वहाँ पर टेररिस्ट भेज रहे हैं और डेवलपमेंट के काम किए जा रहे हैं, दुनिया भर का इन्वेस्टमेंट वहाँ पर आ रहा है। आज तक का इतना बजट दिया गया जम्मू एंड कश्मीर को, उसका पता नहीं कहाँ है, पहली बार इतना बजट जा रहा है वहाँ पर, सबको पता चल रहा है कि ऐसा कुछ किया जा रहा है, तो दुनिया भर से लोग उसके बारे में बातें कर रहे हैं। तो कहने का मतलब सीधे सीधा ये है कि कई बार इमेज को ख़राब करने की भी कोशिश की जाती है कि हाँ किस तरीके से इंसान जो है ये सारी हरकतें कर रहा है। आप लोगों को बताऊं, कल एक, कल एक मैसेज आता है इंस्टाग्राम पे और कहता है कि पढ़ाना वढ़ाना आता नहीं है, पढ़ा क्यों रहे हो, ठीक है, कुछ और काम कर लो, क्यों लोगों का टाइम बर्बाद कर रहे हो। तो मैंने तभी नहीं था एकदम एक तरीके से मैंने खोल रखा है और तुरंत मैसेज आ गया और वो तुरंत पढ़ लिया। तो मैंने बोला कि यार ठीक है, नहीं समझ में आ रहा होगा, होता है कि बहुत सारे टीचर ऐसे होते हैं, मेरे भी टीचर थे कि मेरे कई सारे टीचर जो मेरी समझ में नहीं आता था, तो मैंने कहा और बहुत अच्छे अच्छे टीचर हैं यार, उनसे पढ़ लो, ये थोड़ा ना कि मेरे से ही पढ़ना है, जिनको समझ में आ रहा है वो पढ़ लेंगे। तो फिर उस थोड़ा जब मैंने उसको ये मैसेज लिखा तो तुरंत रिप्लाई करेगा, सॉरी सर मैंने बहुत सारे मैसेज किए पहले तो मेरे एक ही मैसेज का रिप्लाई नहीं आया, तो मैंने तो बस ये चाह रहा था कि आप मेरा मैसेज पढ़ के मेरा रिप्लाई कर दो, सर मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ सर, बस इसीलिए सर, पता नहीं। फिर उसने बहुत सारे मैसेज लिए। तो ये भी तरीके हैं, आप लोग समझ सकते हैं इसको। तो ये बिल्कुल एक तरीके से आप लोग एक गंदा तरीका बोल सकते हैं इसको कि सामने वाले को इस तरीके से ट्रीट करना कि वो इस तरीके से रिएक्ट करे और फिर बोलो कि यार ये तो वो चीज़ थी। तो ऐसी ऐसी भी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। अब फेसबुक पे जाओगे, फेसबुक पे मैंने एक पेंटिंग शेयर की है, ठीक है, एक बच्चा बोल रहा है कि यहाँ पर मतलब वो पेंटिंग शेयर की थी, तो वो एक काफ़ी तसल्ली से बंदे ने बना के सेंड की थी, वो मैंने वहाँ पे शेयर करी, ठीक है, मैंने कहा सेल्फ फैमिली मेम्बर के द्वारा शेयर की गई है। तो वो बच्चा क्या कह रहा है, कह रहा है कि बनाने मतलब बनाने वाले ने जो उसने बनाया उसने बेचारे ने अपनी पूरी मेहनत करी, वो कह रहा है कि ऐसे ऐसे फालतू फालतू की चीज़ें बना बना के अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, ठीक है। अरे यार वो पेंटर है, वो हो सकता है कि किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहा हो, ठीक है, वो अपनी ज़िंदगी को एक अलग तरीके से लेके चल रहा हो, उसको अच्छा लगा, उसने कुछ सीखा तो उसको लगा कि यार इस तरीके से काम करना है। तो किसी चीज़ को अगर अप्रिशिएट नहीं कर सकते ना यार, उस चीज़ के बारे में नेगेटिव मत बोला करो, कम से कम अपनी भी एनर्जी वेस्ट कर रहे हो फालतू में, और सामने वाला कुछ अच्छा काम करने की कोशिश कर रहा है उसको भी रोक रहे हो। तो ऐसे आदमी बहुत मिलेंगे यार आप लोगों को, उनसे आप लोगों को डिस्टेंस बना के रखनी है, ठीक है। तो ये एक तरीके से आप लोगों को मतलब अलग ही डायरेक्शन के आदमी मिलेंगे। तो चाइना भी उसी कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलता है। एक ऐसा इंसान है, ये ये कहता है कि मेरे साथ में तुम इकोनॉमिक रिलेशन बना के रखो अच्छे से, और बाकी मैं तेरा एरिया जो है वो छीनता रहूँगा। अरुणाचल प्रदेश में आके कभी नौटंकी कर दूंगा, कभी नौटंकी जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल वाले रीजन वहाँ पे आकर नौटंकी कर दूंगा, पर तुम मेरे साथ में इकोनॉमिक रिलेशन बनाए रखो, मेरे यहाँ से तुम सामान खरीदते रहो और मतलब मेरी इकोनॉमी को आगे बढ़ाते रहो। तो ऐसी ऐसी बदतमीजी आप लोगों को देखने को मिलती है। तो ये चाइना की हरकतें तो अभी ऑल ओवर वर्ल्ड में इनके बारे में बातें की जा रही है, इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें अभी ह्यूमन राइट के इशू के बारे में, उभर उघर कम्युनिटी के बारे में मैंने आप लोगों से बात की, जो उइघर कम्युनिटी आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं, इसके लिए जो है न्यूजीलैंड जो है वो खड़ा हो गया, बोला कि यार इनके ऊपर बहुत सारे अत्याचार किए जा रहे हैं तो हम इसके लिए यहाँ पर लड़ाई लगेंगे, ठीक है। तो न्यूजीलैंड ने यहाँ पर ये बातें उठाई, तो जिसके चलते चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है गुस्सा भी आई, पर लेकिन वही है कि अगर कोई किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है तो फिर उसके गुस्से का उसको कोई फर्क भी नहीं पड़ता है, ठीक है। बोलता है तुझे गुस्सा करना है कर ले। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और टाइम टू टाइम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। बच्चों के साथ में इतना अत्याचार किया जाता है कई बार, तो यहाँ पर एक तरीके से समझोगे नहीं आप लोग, मतलब बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की चीज़ समझ सकते हो, किसी एक्सट्रीम लेवल की, तो वो लेवल की चीज़ें यहाँ पर की जा रही हैं। तो आप लोग इतनी बुरी कंडीशन है कि इंसान को मतलब इंसान ही नहीं माना जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। तो अभी ह्यूमन राइट में इस मुद्दे को उठाया गया, तो ये पूरा मुद्दा अभी देखने को मिला कि प्रोसिक्यूशन चल रहा है वहाँ पर, ठीक है। इसके लिए एक अभी यूनाइटेड नेशन ने बोला है कि एक जो ह्यूमन राइट काउंसिल ने कि इंडिपेंडेंट बॉडी यहाँ पर होनी चाहिए जो इस पूरे मुद्दे को देखेगी कि उघर कम्युनिटी के साथ में आप लोग कैसा बर्ताव यहाँ पर कर रहे हो, उन लोगों के बच्चों को किस तरीके से आप लोग ट्रीट कर रहे हो, उन लोगों की महिलाओं को किस तरीके से आप लोग ट्रीट कर रहे हो, क्योंकि एक मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी है यहाँ पर जो इस पर्टिकुलर रीजन में पाई जाती है। तो इसके चलते यहाँ पर कई बार तो चाइनीज़ गवर्नमेंट वहाँ पर लोगों को जाने भी नहीं देती है कि आप लोग वहाँ पर देखने जाओ, उससे पहले ही उनको रोक लेती है, ऐसी भी हरकतें करती है। तो ये चीज़ें यहाँ पर कम से कम बच्चों का एजुकेशन मिले वो नहीं मिल पा रहा। आगे चलकर इन बच्चों को पता चलेगा तुम्हारे माँ तुम्हारे बाप का पता ही नहीं है चाइना गवर्नमेंट ने क्या किया है, तो इनको कितना गुस्सा आएगा और इनको किसी भी तरीके से मैनिपुलेट किया जा सकता है फिर आगे चलकर। तो ये भी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ा मुद्दा है, बार बार इस पर आर्टिकल आएंगे बहुत सारे। देखिए किसी भी टॉपिक को ना, अब मान लीजिए फ्री बीज वाला आर्टिकल है, आप लोगों ने देखने को मिलेगा हर एक आर्टिकल न्यूज़ पेपर में दबा दबा कर कवर किया गया। एक बार बैठो, ए फोर साइज की सीट लो, अपने नोट्स तैयार कर लो और कहानी खत्म हो गई, ठीक है। उस ए फोर साइज सीट पर कि भाई साहब फ्री बीज है क्या, उसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है, क्या पॉजिटिव है उसके बारे में, क्या नेगेटिव है, मैंने कई बार आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ मैं वो चीज़ें। तो एक बार आप लोग बैठो, नेगेटिव पॉजिटिव से देख लो, क्वेश्चन बना हुआ है एक बार वो देख लिया, जैसे मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर क्वेश्चन बताया जो ऊपर वाला आर्टिकल डिस्कस किया था, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, तो माइंड में क्लैरिटी आप लोगों की चलेगी, तो सारी चीज़ों का सोल्यूशन आप लोग निकाल पाओगे, ठीक है। UPSC देखिए आप लोग यहाँ पर, UPSC खुद यहाँ से क्वेश्चन पूछ चुकी है ऑलरेडी। वो कह रही है कि यहाँ पर जो ये पर्टिकुलर ये कम्युनिटी पाई जाती है, ये पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है। तो ये ऑलरेडी कितनी बार पढ़ा चुका हूँ। कुर्द कम्युनिटी के बारे में कुर्दिस्तान मैंने कितनी बार पढ़ा है, बांग्लादेश के अंदर है कुर्दिस्तान, फालतू की क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, आंसर ये खत्म हो गया। मधेसी कम्युनिटी कहाँ पर है, नेपाल के अंदर है, बहुत अच्छे से पढ़ाया मैंने। रोहिंग्या कम्युनिटी जो है म्यांमार के अंदर है, इसके बारे में कितनी बार बातें की हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं आंसर क्या हो गया, ये हो गया आंसर सी। तो ये आप लोग देखिए सी आंसर हो गया। तो यहाँ पर कुर्दिस्तान आप लोगों को देखने को मिलता है जब सीरिया, तुर्की, अर्मीनिया, ईरान, इराक, इनका सबका छोटा छोटा रीजन काट के, छोटा सा भाई मुझे रीजन दे दे, यहाँ पे अपनी खाट बिछा लूंगा मैं, ठीक है। तो अपनी चारपाई बिछा ली इसने यहाँ पर और बोलने लगा अब तो ये मेरा एरिया हो गया, <laughs> ठीक है। मधेसी कम्युनिटी यहाँ पाई जाती है नेपाल के नीचे वाले एरिया में, ठीक है। और रोहिंग्या कम्युनिटी यहाँ पाई जाती है जिनको मार मार कर म्यांमार से भगाया। तो ये पर्टिकुलर रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये थी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर डिस्कस करूंगा, ये किसके बारे में है, रोहिंग्या कम्युनिटी के बारे में है। अभी मैंने आप लोगों से किसके बारे में बात की, उगर कम्युनिटी के बारे में बात की, ठीक है। मधेसी कम्युनिटी नेपाल में है और रोहिंग्या कम्युनिटी का बर्डन जो है वो अभी बांग्लादेश को झेलना पड़ रहा है क्योंकि म्यांमार से उनको मार मार कर भगाया गया।
तो अभी यहाँ पर जो शेख हसीना जी है वो हमारे देश की विजिट पर है और वो रोहिंग्या कम्युनिटी के बारे में बात कर रही है और चाह रही है कि इंडिया जो है वो एक बिग रोल प्ले कर सकते हैं यहाँ पर, यानी कि इंडिया बोले म्यांमार को कि अपनी कम्युनिटी को जो है वापस लेकर जाए। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर में लाखों में लोग यहाँ पर पड़े हुए हैं, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। कई सारे लोग तो 1.1 मिलियन यानी कि लगभग 11 लाख के करीब जो है ये रोहिंग्या कम्युनिटी देखने को मिलेगी जो कि आज के डेट में यहाँ पर रह रही है। तो इसके चलते कई बार इसके बारे में बातें की जाती है कि ये काफ़ी गलत है, इसका सोल्यूशन निकालना चाहिए और दुनिया इसके बारे में बात ही नहीं कर रही है। क्यों? क्योंकि उनको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, यहाँ पर कोई ऑयल का फील्ड ही नहीं है। तो यानी कि आप लोगों को पता होना चाहिए यूएसए हमेशा वहाँ पर जाकर टांग अड़ाता है जहाँ पर उसको कोई प्रॉफिट दिखता है। प्रॉफिट उसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है, जहाँ उसको प्रॉफिट नहीं मिलेगा वहाँ पर वो काम ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल वही बात है। तो एक तरीके से नहीं, एक जो चाइना की बातें मैं कई बार आप लोगों को बोलता हूँ, चाइना वो इंसान है जहाँ पर उसका फ़ायदा नहीं होगा वो अपने बाप को पैसा ना दे, और तो किसको, जिसने उसको पाला है, जिसने उसको पैदा कर दिया, उसको सख्त खड़ा कर दिया। तो चाइना की ऐसी हरकतें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो ये इसके चलते अभी आप लोगों को और भी बातें की जाएंगी इसके बारे में, इनकी विजिट कंप्लीट हो जाएगी, कई सारे आर्टिकल आएंगे तो हम भी डिस्कस करेंगे इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन, तो वो आगे डिस्कस कर लेंगे उसको, मतलब कंफ्यूज मत होना कि ऐसा कैसे, ठीक है। एक और छोटा सा आर्टिकल, फिर इसके बाद में दूसरा आर्टिकल देखेंगे। ये कॉन्सेप्ट आप लोगों से पूछा जा सकता है डार्क स्काई रिजर्व के बारे में कि ये डार्क स्काई रिजर्व क्या है, और अभी यहाँ पर इसके बारे में बात की जा रही है लद्दाख के अंदर में। आप लोगों को पता होना चाहिए, हम लोग इंसान जो है हमेशा बेचैन रहते हैं कि हम लोग ये खोजते रहते हैं पृथ्वी क्यों बन गई, कैसे बन गई और <laughs> बन गई तो अब इसको ख़त्म कैसे करना है, ठीक है। तो उसी में हम लोग उलझे रहते हैं। यानी कि अभी हमारा मुद्दा ये चल रहा है कि पृथ्वी कैसे बनी इसके बारे में जाने। तो इसके चलते department of science and technology जो हमारे ही देश का है वो काम कर रहा है डार्क स्काई रिजर्व बनाने के लिए हैनले। ये पर्टिकुलर एक रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा लद्दाख के अंदर में। तो ये लगभग साढ़े चार हज़ार मीटर सी लेवल से ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि ये एक ऐसा रीजन है जो कि काफ़ी शांत रीजन है, यहाँ पर बैठकर आराम से कैसे कैसे पृथ्वी बनी है, कैसे कैसे चीज़ें चलती हैं, उसके बारे में एक एनालिसिस किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके चलते आप लोगों को देखने को मिलेगा एक पर्टिकुलर ये डार्क स्काई रिजर्व बनाया जा रहा है यहाँ पर, जो कि एक पर्टिकुलर एरिया पर फोकस करेगा कि कैसे कैसे यहाँ पर दुनिया में पृथ्वी बनी है उसके ऊपर फोकस करेगा, कुछ आकाश की एक्टिविटीज़ पर भी फोकस करेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर सिस्टम क्रिएट किया जा रहा है और यहाँ पर इंटरनेशनल डार्क स्काई जो प्लेस, ये पार्क सेंचुरी है, रिजर्व आप लोग बोल सकते हैं इनको यहाँ पर। ये यूएसए के अंदर यहाँ पर इसका डिपार्टमेंट भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यूएसए बेस ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इस एरिया में काम करती है। तो धरती पर कहाँ कहाँ ऐसी इंपॉर्टेंट लोकेशन है जहाँ पर बैठकर हम लोग स्टडी कर सकते हैं, एक तरीके से आसमान की स्टडी कर सकते हैं, पृथ्वी कैसे बनी, इन सब चीज़ों के बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर उन्हीं में से एक काम करती है आप लोग यहाँ पर डायर डार्क स्काई रिजर्व आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा, ठीक है। ये यहाँ पर लद्दाख, इसी के साथ में लेह, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ जो एस्ट्रोफिजिक्स बेंगलुरु, ये मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो डार्क स्काई जो यहाँ पर ये डार्क स्काई रिजर्व किससे रिलेटेड है ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, कौन कौन मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को हल्का हल्का सा जब इनके बारे में पता रहेगा ना तो आप लोगों को कम से कम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तो नहीं छूटेगा एग्जाम में जब इनसे पूछे जाते हैं। तो इसलिए कुछ वैसी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रख सकते हैं, ठीक है।
तो समझ में आ गया कुछ? तो कन्फ्यूजन नहीं रखना है, और जहाँ कन्फ्यूजन हुआ करे उसको पूछ लिया करो, पूछोगे नहीं तो कैसे काम चलेगा। तो आप लोगों को माइंड में क्लैरिटी भी रख के थोड़ा सा आगे बढ़ना है। ओके, एक बच्चा जो है मुझे लिख रहा है कि सर हैप्पी टीचर्स डे, पर लेकिन सर दुख हो रहा है कि इंडिया जो है पाकिस्तान से हार गया। <laughs> यार गेम जो होता है ना उसको गेम की तरीके से एंजॉय किया करो, ठीक है। ऐसा नहीं मतलब हार जीत चलती रहती है, पर लेकिन ऐसा नहीं कि हार जाए तो अपने जो क्रिकेटर हैं उनको एक उल्टी सीधी चीज़ें बोलने लगते हैं। कौन कौन ऐसा है आप में से जो क्रिकेट देखना पसंद करते हैं, फिर एक तरीके से नहीं गेम देखना पसंद करता है पूरा, ठीक है। तो कोशिश ही किया करो यार, पूरा कभी मत देखा करो बैठ के, रिजल्ट देख लिया करो, क्योंकि आप लोग ना फिर उसके साथ में इतना ज़्यादा कनेक्ट हो जाते हो कि आप लोगों को भूख लगनी बंद हो जाती है। और ये ऐसा तो है नहीं एक दो घंटे की मूवी है तो पूरा चलता है, फिर चीज़ें लंबा काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है उसमें। तो आप लोगों को अपने टाइम के ऊपर फोकस करना है, सिलेक्शन लेने के बाद में ज़िंदगी में एंजॉय कर लेना, पर लेकिन प्रेजेंट टाइम पे काम पे फोकस करना, ठीक है। तो एशिया कप जो है पाकिस्तान में होने वाला था 2022 का, पर लेकिन पाकिस्तान में नहीं हुआ, वो श्रीलंका में पोस्टपोन कर दिया, ठीक है। तो श्रीलंका में पहुंच गया। अभी बोला जा रहा है 2023 का पाकिस्तान में होस्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो थोड़ी बहुत बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। वैसे कौन सा एडिशन है एशिया कप का, ये अब की बार अगर मैं आप लोगों से बातें करूँ, बताइए ज़रा, देखता हूँ कौन कौन बताता है। तो उसको दिल पर नहीं लगाया करते यार, वो सारी चीज़ें चलती रहती है, ठीक है। हार जीत ज़िंदगी का पार्ट है, ठीक है। तो आप लोग हैं ज़िंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीते हैं, <laughs> तो वो बड़ा प्यारा गाना लगता है मुझे। चलिए जो भी है, फिलहाल ये स्कीम है, पर इस स्कीम में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट डे के बारे में बात करूंगा, ठीक है। और ये जो इंपॉर्टेंट डे है यहाँ पर, ये किसके बारे में बात करेगा, ये आप लोगों से स्किल के बारे में बात करेगा। तो कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ पर जिसको हम लोग वर्ल्ड स्किल डे के बारे में बात करते हैं, तो कुछ बेसिक चीज़ें बताऊंगा जिससे आप लोग चीज़ों के साथ में अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। ओके, आप लोगों को स्किल आनी चाहिए यहाँ पर। तो 15 जुलाई को ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। जो यूथ है ना, जिसको आप लोग गर्म खून बोलते हैं, वो एक ऐसा इंसान होता है जिसके अंदर ये रहता है कि कुछ भी कर देंगे यार। आज की डेट में कम से कम जो जो एज है ना ये यूथ की, इसके अंदर तो आप लोगों के अंदर उबाल आना चाहिए कि हाँ बस आज का दिन स्टार्ट हो गया, आप देखो कैसे दिन के अंदर आग लगाते हैं। और शाम तक इतने शानदार तरीके से अपने दिन को यूटिलाइज करो कि शाम को जब बिस्तर पर जाकर लेटो ना, लगे कि हाँ यार वाह क्या दिन जिया है आज हम लोगों ने, ठीक है। वो वाली फीलिंग लेना स्टार्ट करो, फिर देखो क्या मजा आता है। तो यहाँ पर वोकेशनल, इसी के साथ में टेक्निकल एजुकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड करानी है ताकि स्किल डेवलपमेंट किया जा सके। स्किल क्या होती है, जैसे कि मैं आप लोगों को टीचिंग एक तरीके से कर रहा हूँ, यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, तो एक स्किल है टीचिंग की। डॉक्टर होता है स्किल हो गई, कारपेंटर है बढ़ई स्किल हो गई, बिजली इलेक्ट्रीशियन है बिजली स्किल हो गई, ठीक है, जो किसान खेती कर रहा है स्किल हो गई। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, किसी के पास में अगर कोई भी स्किल होएगी तो शानदार तरीके से वो उसको यूज कर सकता है, और काफी शानदार तरीके से अगर स्किल इस्तेमाल की जा रही है तो फिर उसके रिजल्ट भी उसी तरीके से निकल कर आते हैं। थीम क्या है, transforming youth skill for the future, तो ये थीम यहाँ पर रखी गई है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग यहाँ पर इसके बारे में समझ सकते हैं, ठीक है। तो स्किल डेवलपमेंट पर हमेशा फोकस दो। मैं तो ये बोलूंगा आप लोग कोई एक काम कर रहे हो ना, जैसे मान लीजिए आप लोग पढ़ रहे हो, ठीक है, तो पढ़ते पढ़ते आप लोग कोई ऐसी हॉबी भी डेवलप कर लो अपने साथ में, ठीक है। कोई भी ऐसा हो सकता है जिससे चेस खेलना हो गया, ठीक है, लूडो को छोड़कर, ठीक है <laughs> लूडो वगैरह और ये जो गेम चलते हैं ना इनको छोड़कर कुछ ऐसी चीज़ें करो जिससे माइंड में भी आप लोगों को थोड़े से इंप्रूवमेंट आए। या फिर आप लोग टेबल टेनिस खेल सकते हो, बैडमिंटन वगैरह खेल सकते हो, कोई भी अपने अंदर अपनी बॉडी पर आप लोग काम करना स्टार्ट कर सकते हो। तो साइड में कुछ आप लोग कोई नई लैंग्वेज सीखना स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, कोई नई बुक उठा लो जिंदगी में जो आप लोगों को लगे टाइम को मैनेज करने में, जिंदगी को इंप्रूव करने में हेल्प करेगी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें यार जिंदगी में आप लोग जिनको कर सकते हो। बस आप लोगों को टाइम को नहीं मैनेज करना है कभी भी, अपने आप को मैनेज करना है टाइम के हिसाब से। क्यों? टाइम तो 24 घंटे ही होंगे भाई साहब, आप लोग मैनेज कर कर 25 तो बनाने के नहीं उनको, या फिर 23 कर दोगे। 24 के 24 घंटे सबके पास में होते हैं, मेरे पास में, आपके पास में, मम्मी के पास में, आपके पापा के पास में, प्राइम मिनिस्टर मोदी के पास में, रिक्शा वाले के पास में, हर एक के पास में। अब कितने अच्छे से आप लोग इन 24 घंटों के हिसाब से अपने आप को मैनेज कर पा रहे हैं, वो है कला। तो वो कला जिस दिन आप लोग सीख गए तो फिर कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो इसके ऊपर फोकस देना है कि कैसे टाइम को मैनेज करना है, ठीक है, अपने हिसाब से, मतलब अपने आप को मैनेज करना है टाइम के हिसाब से, ठीक है। उल्टा बोल दिया मैंने, सॉरी। <laughs> तो ये आप लोग करिए और फिर देखिए कितने शानदार तरीके से परफॉर्मेंस आती है, ओके। तो स्किल डे के बाद में अब आप लोगों से बात करूंगा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में। ये एक ऐसी योजना है जो कि हमारे देश में कौशल का विकास कर रही है, यानी कि स्किल का डेवलपमेंट कर रही है। तो इसमें अभी 3.0 वर्जन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो मिनिस्ट्री ऑफ जो एजुकेशन है उसने यहाँ पर इन्फॉर्म किया लोकसभा के अंदर में कि 3 लाख के करीब वुमेन जो है वो ट्रेन की गई है इस पर्टिकुलर स्कीम के तहत। यानी कि ये जो स्कीम है ये कहीं ना कहीं वुमेन एम्पावरमेंट का भी काम कर रही है, तो महिलाओं का विकास कर रही है यहाँ पर, तो इसके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पीआईबी ने कवर किया इसको, इसको द हिंदू ने भी कवर किया इसको, इसको Indian Express ने भी कवर किया। तो ये काफ़ी बेहतरीन न्यूज़ है। तो उसका पूरा जिस्ट जो है वो आप लोगों के सामने है यहाँ पर। की कंपोनेंट क्या होते हैं वैसे स्किल के, कि शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग देना देनी है, ठीक है, इसी के साथ में रिकग्नाइज करना है प्रायर लर्निंग को, स्पेशल जो प्रोजेक्ट तैयार करना है, कौशल और इसी के साथ में रोजगार के मेले लगाए जाते हैं ताकि लोगों का प्लेसमेंट किया जा सके, कंडीशन को मॉनिटर करना है और स्टैंडर्डाइज ब्रांडिंग और कम्युनिकेशन लेकर चलना है। तो यानी कि एक पूरा प्रोसीजर है। जैसे मैं बोलता हूँ ना आप लोगों को एग्जाम क्लियर करना है तो आप लोगों को पहले पुराने क्वेश्चन पेपर देखने हैं, आप लोगों को सिलेबस देखना है और इसके बेस पर आप लोग अपने दोस्त भी तैयार कर सकते हो। मतलब अगर आप लोग किसी को दोस्ती करनी है ना और आप लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये देखो क्या उस इंसान को सिलेबस याद है। जिस इंसान को सिलेबस याद नहीं होगा वो इंसान जो है सीरियस UPSC की तैयारी नहीं कर रहा है। आप लोगों को सिलेबस कंठस्थ होना चाहिए, आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो टॉपिक आप लोग पढ़ रहे हैं कहीं से भी, कि क्या वो सिलेबस के किस पार्ट के साथ में कोरिलेट कर पाता है, कौन से आप लोग इसको पेपर के साथ में उसको कोरिलेट कर पाते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जो भी आप लोग दे रहे हैं। तो ये आप लोग जब आप लोग उसके साथ में कनेक्ट कर पाओगे तो इसका मतलब है कि आप लोग सही तरीके से सही डायरेक्शन में चल रहे हैं। और ये कब होगा? ये तब होगा जब सिलेबस आप लोग कंठस्थ कर लेंगे। तो इसलिए किसी से भी आप लोगों ने अगर कभी सुना हो तो हमेशा वो बोलता है कि सिलेबस के ऊपर पूरी कमांड होनी चाहिए। तो सिलेबस के ऊपर पूरी कमांड रहेगी तो आप लोग सारी चीज़ों को अच्छे से कंट्रोल कर पाओगे। तो सिलेबस को जरा सा भी लापरवाही से नहीं देखना है, ठीक है। तो ये बात हो गई यहाँ पर।
तो ये जो स्कीम है ये लॉन्च की गई थी, याद रखिएगा 2015 में, ठीक है, दिखाएगी इस स्कीम है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो 2015 में ये स्कीम लॉन्च की गई थी और कौशल का विकास डेवलपमेंट स्किल करना था यहाँ पर, तो इसलिए कौन सी मिनिस्ट्री यहाँ पर आएगी, तो याद रखिएगा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट यहाँ पर काम करती है। इसके मिनिस्टर कौन है वो आप लोग बताना, ये छोटी छोटी चीज़ें याद भी होना चाहिए, ठीक है। तो डिपार्टमेंट जो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ स्किल का जो डिपार्टमेंट ऑफ एंटरप्राइज है वो यहाँ पर आप लोग काम करता हुआ नजर आएगा। नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन बनाया गया, तो इसके चलते फ्री और पेड जो कंप्लीटली अगर बात करें यहाँ पर एक तरीके से जो जो फी भी है असेसमेंट फी और इसी के साथ में पेड भी है आप लोगों को देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर ट्रेनिंग की बातें की गई, यानी कि एक तरीके से यहाँ पर ट्रेन करने की बात की गई और सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा काम किया गया मिलकर यहाँ पर, ठीक है। यानी कि मतलब सीधा सीधा यहाँ पर यह है कि जो इसके अंदर ट्रेनिंग प्रोवाइड करा जाए असेसमेंट की, ठीक है, तो उसमें यहाँ पर सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट ने मिलकर काम किया। तो यहाँ पर 50-50% फंड जो है वो दोनों के द्वारा यहाँ पर इसमें डाला गया ताकि जो यूथ है उसको स्किल प्रोवाइड कराया जा सके और अगर स्किल रहेगी तो यूथ को हम लोग एक सही डायरेक्शन में अपने देश को आगे बढ़ाने में उसका यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। इस स्किल के अलग अलग फेज चले, जैसा मैंने अभी बताया यहाँ पर तीसरा फेज है। इसका फर्स्ट वर्जन यहाँ पर लॉन्च किया गया था वर्ल्ड स्किल डे पर, ये 15 जुलाई, ठीक है। फिर आगे यहाँ पर चली सेकंड वर्जन आ गया 2016 से लेके 2020 तक का, ठीक है। पहले 15 में चला फिर आगे चढ़ गया। तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड ये यहाँ पर बात की सेंट्रली स्पॉन्सर्ड मैनेज्ड और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्टेट मैनेज, यानी कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट और नेशनल जो स्टेट गवर्नमेंट है दोनों के द्वारा मिलकर यहाँ पर काम किया गया। और अभी यहाँ पर जो तीसरा वर्जन आ रहा है, बोला जा रहा है कि लगभग 717 डिस्ट्रिक्ट, 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरी यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ने में यहाँ पर चल रहे हैं। तो एक तरीके से डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर की जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस स्कीम को पहुंचाया जाएगा। ट्रेन किया जाएगा लगभग 8 लाख के करीब ओवर द स्कीम पीरियड जो रहेगा उसके अंदर में, और मोर ट्रेनिंग यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, और ज़्यादा गैप जो सप्लाई था उसको भरा जाएगा, एनकरेज किया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन स्टेट के बीच में, बॉटम अप अप्रोच लेकर चलेंगे। ये शब्द काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब होता है कि नीचे से लोगों को सिखाकर चलेंगे, यानी कि जो सबसे कम सीखने वाला है, एक टीचर जो होता है जो वो पढ़ाता है तो वो एक सोचता है कि पूरी की पूरी क्लास जो है वो अच्छे से चीज़ों को समझ पाए, ऐसा नहीं कि मतलब दो चार को पढ़ाकर चला गया और उससे मुझे मतलब नहीं, ऐसा नहीं होता, ऐसे नहीं बना करते टीचर, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्किल जो मिशन है इसका टारगेट यही है कि एक तरीके से यूथ को पूरे को साथ में लेकर चला जा सके। ये जो मिशन लॉन्च किया गया था इसका पूरा टारगेट ये था कि 40 करोड़ के करीब जो लोग हैं डिफरेंट डिफरेंट स्किल में उनको तैयार किया जा सके 2022 तक। क्यों? क्योंकि 75वीं आज़ादी की सालगिरह सेलिब्रेट कर रहे हैं तो एक स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए। तो नेशनल स्किल डेवलपमेंट इसके लिए यहाँ पर मिशन चलाया गया, नेशनल पॉलिसी बनाई गई स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप के लिए यहाँ पर। इसी के साथ प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना और स्किल के लिए लोन भी अलग से दिया गया ताकि लोग जो हैं अपनी स्किल में इन्वेस्ट कर सकें।
मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, आप लोगों को मान लीजिए कोई कोर्स सीखना है, ठीक है, आप लोग कुछ भी जैसे कि गिटार बजाना सीखना है, ठीक है, आप लोग कोई और कोर्स सीखना है जो भी आप लोगों को लगे ज़िंदगी में, कोई प्रोग्रामिंग आप लोगों को सीखनी है, तो उस पर अगर थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना पड़ जाए ना, कभी पीछे मत हटना, ठीक है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि यार इतने में तो मैं मोबाइल खरीद लूँगा, इतने में तो मैं अपनी एक अच्छी सी शर्ट लेकर, पैंट शर्ट लेकर आ जाएंगे, ठीक है, उनको आप लोग एक बार को इग्नोर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर इन्वेस्टमेंट करना पड़े एक कम से कम आप लोग अपनी ज़िंदगी में अपनी नॉलेज के ऊपर इन्वेस्ट कीजिए आप लोग हमेशा, ठीक है, तो आप लोगों को कभी भी चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी। आज के डेट में मैं आप लोगों को बता दूं, मैंने इतने सारे न्यूज़पेपर सब्सक्राइब कर रखे हैं जिसकी कुछ हद नहीं है, ठीक है। The Hindu और Indian Express ये तो बेसिक आप लोगों को देखने को मिलेगा। हिंदुस्तान टाइम्स, इनके लिए प्रॉपर पेमेंट कर रखा है मैंने 2024 तक का, मतलब एक तरीके से आगे तक का। तो क्यों? क्योंकि मुझे, मुझे पास में न्यूज़पेपर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो ऑफलाइन पेपर है वो मैं नहीं मंगाता हूँ, हालांकि एक आता है ऑफलाइन भी, उसका भी पीछे कॉन्सेप्ट ये था, अभी एक ऑफर चल रहा था तो जो बेसिकली जो दूध वाला होता है, दूध वाले ने बोला कि भैया ऑफर चल रहा है न्यूज़पेपर के ऊपर में, मैंने कहा यार मैं तो ऑनलाइन पढ़ता हूँ, कह रहा भैया ले लो और कुछ नहीं तो रोटी रख के खा लेना <laughs> नहीं बिछा के खाना खा लेना। मैंने कहा चलो कोई नहीं, मतलब कभी कभी ऐसा रहता है ना कि आंखें थक गई है स्क्रीन पढ़ते पढ़ते, तो फिर मैंने कहा उसको वैसे देख लेंगे। तो Indian Express जो है वो प्रॉपर घर पे आता है, ठीक है, तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो थोड़ा सा अगर लगे कि यार ये सारी चीज़ छोड़ छोड़ी हैं, इससे ज़्यादा तो आप लोग क्या करोगे, एक बार घर से बाहर निकल गए, बर्गर वर्गर खाना हो रहा, मूवी देखना, उसमें उड़ा दिया, कहानी खत्म हो गई जरा सी देर में, ठीक है। इससे ज़्यादा तो आप लोग पता नहीं कहाँ कहाँ पर खर्चा कर देते हो। तो अपनी इसलिए कहता हूँ पढ़ाई में आप लोगों को पीछे नहीं हटना है, अगर उसमें थोड़ा सा पैसा लग जाए कोई दिक्कत नहीं है। इंपॉर्टेंट है टॉपिक, क्यों? क्योंकि आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर 2017 में क्वेश्चन पूछा गया, recognise of prior learning scheme, जिसमें यहाँ पर मेंशन किया गया न्यूज़ में, तो किसके लिए, तो यहाँ पर बात की जा रही है किसके लिए, यहाँ पर स्किल एक्वायर करने की बात यहाँ पर की जा रही है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं, डायरेक्ट आंसर हो गया यहाँ पर, बाकी फालतू की बातें यहाँ पर की जा रही है कि क्या क्या करना है, तो ये यहाँ पर आंसर नहीं है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर ए हो गया। तो आप लोगों से UPSC भी यहाँ पर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुकी है इसके बारे में, तो इतनी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये स्कीम है। अगर बात करूँ यहाँ पर स्किल जो, अगर स्किल इंडिया मिशन के बारे में, तो इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन है। नेशनल स्किल जो डेवलपमेंट, जो यहाँ नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन, इसी के साथ में यहाँ पर बात की है national policy for skill development enterprise 2015, यहाँ पर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना और स्किल लोन, ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो कौन से कौन से इनिशिएटिव है इसके बारे में, तो सारे के सारे इनिशिएटिव है अभी मैंने बताया। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं एग्जाम में डायरेक्ट, ठीक है। इसी के साथ में एक और है यहाँ पर कि लोन टर्म ट्रेन, यहाँ पर एक लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग होनी, कौशल एंड रोजगार मेला, प्लेसमेंट असेसमेंट और रिकग्नाइज ऑफ जो प्रायर लर्निंग है उसके बारे में बात की जा रही है। तो कौन से यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है अगर आप लोगों से पूछा जाए, तो अभी मैंने आप लोग क्या बताया था यहाँ पर, ये सारे बताए थे यहाँ पर, ठीक है। तो कोई क्या क्या यहाँ पर इसके की कंपोनेंट है, तो उन्हीं की कंपोनेंट के ऊपर क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया। तो आंसर इस तरीके से भी आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग की बात की जा रही है, ना कि लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग की। तो पहली स्टेटमेंट क्या होगी, गलत हो गई यहाँ पर, पहली गलत होगी तो आंसर बी हो गया।
तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं कि एग्जाम में नहीं, तो टॉपिक को तैयार करना है अच्छे से। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, एक सेकंड में आप लोग इसको पकड़ लोगे। प्रधानमंत्री कौशल विकास 2018 में पूछा गया। देखो आप लोग बोलते हो क्वेश्चन पूछा गया UPSC में, ministry of labour and entrepreneur के एंड एम्प्लॉयमेंट के अंदर में आती है। मैंने क्या बताया अभी, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट के अंदर में आती है। पहली स्टेटमेंट गलत हो गई, पहली स्टेटमेंट गलत हो गई, दोनों आपस में गायब हो गए, ठीक है। इस तरीके से आप लोग देखिए, बाकी की दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, आंसर सी हो गया। तो टॉपिक को मैं हमेशा ऐसे बोलता हूँ, इस तरीके से तैयार करके चलो ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो साइड में धरी की धरी रह जाए, ठीक है। एक आर्टिकल है पूरा का पूरा एमजी नरेगा के बारे में, अभी आप लोगों को यहाँ पर ये हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर देखने को मिला। पहले थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूँ जो पुराने आर्टिकल मैंने एमजी नरेगा के बारे में डिस्कस किए हैं, उसमें एमजी नरेगा के बारे में आप लोगों को बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि एमजी नरेगा में क्या क्या चीज़ें हैं, और उसके चलते फिर आगे भी क्वेश्चन पूछा सकता है। और ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर एक लेवल पर आप लोगों को काम आता है। वुमेन एम्पावरमेंट करने का काम कर रहा है, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ये लोगों के लिए रोजी रोटी बन गया था भाई साहब, इसकी वजह से लोग जिंदा रह गए, वरना बहुत सारे लोगों की जान चली जाती। तो बहुत ही अच्छे से पूरा आर्टिकल डिस्कस करेंगे, कोई भी डाउट होगा तो आप लोग पूछ सकते हैं। दोस्तों आप लोगों ने एक कहावत सुनी होगी कि पता नहीं यार कहाँ क्या चीज़ कब काम आ जाए, चीज़ों को संभाल कर रखना चाहिए। ऐसा ही हुआ इस आर्टिकल के साथ में। अभी एक SLV जो मेंबर थे वो इंटरव्यू देने गए थे, तो यहाँ पर उनसे क्वेश्चन पूछा गया था नरेगा के बारे में। तो जब नरेगा के बारे में उनसे क्वेश्चन पूछा गया तो उसने बोला कि सर जो भी आपने जो बेसिक बताया था वो काफ़ी काम आया उस टाइम पर वहाँ पर। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर ये जो आर्टिकल है बहुत शानदार तरीके से पढ़ाने वाला हूँ, और यहाँ पर कुछ ऐसी बातें भी बताऊंगा, जब मैंने उससे डिस्कस की तो मुझे भी कई सारी बातें पता चली, तो मैं आप लोगों से वो भी शेयर करूंगा, ठीक है। तो वो सारी बातें डिस्कस करते हुए हम लोग इस आर्टिकल को कवर करेंगे। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू और करंट प्लस स्टेटिक्स का मिक्सचर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, यानी कि करंट के साथ में स्टेटिक भी आप लोगों को यहाँ पर इसमें कवर होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी शानदार और एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोगों का रहने वाला है। वैसे तो आप लोग यहाँ पर इस आर्टिकल को बोल सकते हैं कि यहाँ पर जीएस पेपर 3 के अंदर ये आर्टिकल कवर आप लोग कर सकते हैं, पर लेकिन कई सारे ऐसे इश्यूज हो जाते हैं यहाँ पर कि अलग अलग सेक्शन में भी ले सकते हैं। सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है नरेगा का, तो आप लोग वो भी देख सकते हैं। वुमेन एम्पावरमेंट का काम कर रहे हैं, और कई बार कई सारे एथिकल इशू भी इसके साथ में जुड़ जाते हैं जब महिलाओं को यहाँ पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो वो भी मैं आप लोगों से बात करूंगा। पर सबसे पहले इस कानून के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि मैं आप लोगों को बताऊंगा, और जहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा हैं, ठीक है। तो टकटकी लगाकर आप लोगों को यहाँ पर इसको देखना है ताकि एक एक पॉइंट जो है आप लोगों के माइंड में क्लियर होता चले। सबसे पहले ये फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर जो शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, एम जी नरेगा। क्या है ये एम जी नरेगा? ये वही नरेगा है जिसके ऊपर राहुल गांधी जी की एक बार इंसल्ट भी हुई थी, उनका उनका बेसिकली माइंड से नाम इसका स्लिप हो गया था, तो इसके चलते यहाँ पर उनकी हंसी मजाक भी उड़ाई गई थी। हालांकि वो एक अलग बात है, उनकी हंसी मजाक कई सारी चीज़ों पर उड़ाई जाती है। तो यहाँ पर जो नरेगा है, पहले स्टार्टिंग में जब ये बनाया गया तो इसका नाम नरेगा था। 2005 में एक एक्ट लाया गया जिसका नाम था national rural employment guarantee act, यानी कि नेशनल, और ये जो शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है इसका नाम है रूरल, यानी कि गांव वाले एरिया पर फोकस देने वाला।
Employment guarantee act. तो ये एक तरीके से आगे चलकर इनको लगा यार गांव के बारे में तो बात कर रहे हैं, क्यों ना महात्मा गांधी जी का भी नाम इसके साथ में जोड़ दीजिए, क्योंकि महात्मा गांधी जी ने भी हमेशा फोकस किया था कि गांव के ऊपर फोकस करना है। आप लोगों को याद होगा डीपीएसपी जब मैंने आप लोगों को पढ़ाई थी पॉलिटी के अंदर, तो उसमें पार्ट फोर में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था एक आर्टिकल है जो कि है आर्टिकल फोर्टी। आर्टिकल फोर्टी किसके बारे में बात करते हैं? ये बात करते हैं पंचायत के बारे में कि हमारी कंट्री के अंदर पंचायती राज सिस्टम होना चाहिए। तो ये बातें ऑलरेडी गांधीयन प्रिंसिपल के अंदर मेंशन की गई थी। तो महात्मा गांधी जी का गांव के ऊपर काफी फोकस रहता था, तो इसीलिए यहाँ पर महात्मा गांधी जी का भी नया नाम जो था वो इसमें ऐड कर दिया, और इसमें महात्मा गांधी तो आगे ऐड कर दिया और फिर पूरा का पूरा national rural employment guarantee act, तो यहाँ से एमजी नया ऐड हो गया इसके अंदर में, ठीक है। तो ये एक ऐसा लोता कानून है हमारे देश के अंदर में जो आप लोगों को अधिकार देता है राइट टू वर्क। जैसे आप लोगों के फंडामेंटल राइट है ना कि हाँ आप लोगों के फंडामेंटल राइट है पार्ट थर्ड के अंदर में, आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस के अंदर में अगर उनका हनन होता है तो नॉर्मली क्या होता है कि आप लोग किसी को बोल सकते हो कि भाई साहब हमारे अधिकार हमको नहीं मिल रहे हैं। ऐसे ही सेम अधिकार यहाँ पर ये देता है। किस बेस पर देता है यहाँ पर? वो देता है आर्टिकल ट्वेंटी वन के बेस पर अगर बात करें तो एक राइट टू एक लाइफ देता है, right to life with dignity, यानी कि जिनको यहाँ पर जॉब मिल गई, आप लोगों ने देखा होगा कि जिस इंसान को जॉब मिल जाती है सोसाइटी में उसकी रेस्पेक्ट बढ़ जाती है। पर लेकिन जो राइट टू वर्क का काम दे रखा है यहाँ पर, ये डीपीएसपी में जो आप लोगों का डीपीएसपी कहां पर आती है, पार्ट फोर में आती है, आर्टिकल छत्तीस से लेके आर्टिकल इक्यावन तक आप लोगों को पता ही है। ये सारी चीजें बहुत रिपीटेडली आप लोगों को पॉलिटी के अंदर पढ़ा रखी है मैंने, तो रिविजन कर लीजिएगा उनका। आर्टिकल इक्यावन जो है यहाँ पर ये बात करता है राइट टू वर्क के बारे में। तो directive principle of state policy यानी कि डीपीएसपी के अंदर में जो आर्टिकल इनके अनुच्छेद इकतालीस है वो यहाँ पर इस चीज के बारे में बात करता है कि राइट टू वर्क यहाँ पर होना चाहिए। तो यहाँ पर आर्टिकल चालीस मैंने बता दिया गांव के बारे में फोकस कर रहा है, और आर्टिकल इक्यावन हो गया यहाँ पर राइट टू वर्क के बारे में, और आर्टिकल इक्यावन ये हो गया right to life with dignity. तो यानी कि एमजी नरेगा के साथ में तीन आर्टिकल आप लोगों के जुड़े हुए हैं जो कि आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम मैं आप लोगों से बात करता हूँ इंटरव्यू के बारे में। जब मेरी डिस्कशन हुआ एक मेंबर के साथ में तो उनसे मैंने बात की क्या था बेसिकली क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो उनके द्वारा बोला गया कि सर मेरे से ये क्वेश्चन पूछा गया कि अगर बात करते हैं पंचायती राज सिस्टम, यानी कि एक तरीके से आप लोग देखते हैं यहाँ पर हम लोग आज की डेट में गांव में इसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो क्वेश्चन ये था कि जो यहाँ पर ये नरेगा है ये हम लोग गांव में ही इंप्लीमेंट करते हैं या फिर शहरों में भी इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें तो लिखा है ऑलरेडी रूरल यानी कि गाँव वाले एरिया में, तो सर कंफ्यूजन वहां पर हो गया। तो आप लोग यहाँ पर देखिए नॉर्मली ये जो है उस हर एरिया में इंप्लीमेंट किया जा सकता है। नॉर्मली जहां पर आप लोग देख गांव हो गया, आधा गांव हो गया, आधा शहर आधा गांव हो गया, ओनली छोड़ किसको रखा है जहां हंड्रेड परसेंट अर्बन पॉपुलेशन है। तो ये शब्द अगर बोल दे कि हंड्रेड परसेंट अर्बन पॉपुलेशन को छोड़कर जहां पूरा शहरीकरण हो चुका है जिस डिस्ट्रिक्ट का, उसको छोड़कर हर एक डिस्ट्रिक्ट में इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो एक क्वेश्चन पूछा गया उनसे इंटरव्यू में, ठीक है, और पूछा भी इसलिए गया क्योंकि वो एक, एक, एक नहीं एक रूरल बैकग्राउंड से आते थे। तो अगर आप लोग गांव से आते हैं तो इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं अक्सर।
एक और इंटरेस्टिंग एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा गया उनसे। वो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये था, क्या एमजी नरेगा जो है उसमें जैसे मान लीजिए किसी पर्टिकुलर इंसान को सौ दिन का काम देना है, अगर सौ दिन से ज्यादा का काम देना है तो क्या उसके अंदर भी प्रोविजन है? किसी का मन कर गया राज्य का यार सौ से ज्यादा काम देना है हम लोगों को तो अपने एरिया में लोगों को, तो क्या उसके लिए भी कोई प्रोविजन है? तो याद रखिएगा एमजी नरेगा के अंदर एक सेक्शन है जो कि सेक्शन थ्री का फोर पार्ट है, उसमें यह बोला गया कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डिफाइन किया गया कि हाँ आप लोगों को सौ दिन का काम देना है, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसको ऊपर नीचे कर दिया गया, तो वो सबको तो मिलेगा ही मिलेगा जो सबको मिलेगा, पर इसके अलावा अगर इनको लग रहा है कि यार पचास दिन और ऐड कर देते हैं स्टेट गवर्नमेंट को, तो उसका प्रोविजन है, पर लेकिन इसका प्रोविजन करने के बाद में स्टेट गवर्नमेंट को जो है पैसा वो अपनी जेब से देना पड़ेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यानी कि स्टेट गवर्नमेंट दे सकती है, हाँ उनको लग रहा है कि यार फंड देना चाहिए बिल्कुल दीजिए, पर पॉकेट से अपनी से पैसा देना पड़ेगा भाई साहब। यहाँ पर ऐसा नहीं कि यहाँ पर सेंटर बोलेगा कि लो पैसा जितना उड़ाना है उड़ा लो, ठीक है, सेंटर ने तो बोल दिया इतना पैसा है, उसके बाद में अपनी पॉकेट से पैसा लगाना है, जो डिफाइन है वो फंड रहेगा। और इसमें आप लोगों ने सबसे खतरनाक चीज देखी होगी कोविड नाइन्टीन के टाइम पर भी, जो सबसे इरिटेटिंग चीज रही थी वो थी कि फंड खत्म हो गया था यहाँ पर जो लोग काम कर रहे थे इसके अंदर में, तो उसके चलते काफी बड़ा इशू देखने को मिला। तो ये गांव वाले एरिया में लोगों को एक जॉब सिक्योरिटी देने के लिए कानून लाया गया था कि लगभग सौ दिनों के तो यार लोगों को काम मिल जाएगा, और सौ दिनों का अगर किसी को काम मिल गया, एक तो है कि बिल्कुल जी एक इंसान है घर में काम ही नहीं कर पा रहा है, उसको कोई काम ही नहीं मिल रहा है, कुछ ऐसे हैं करना चाहते हैं उनको मिल नहीं रहा है, ऐसे हैं जो करना ही नहीं है, वो तो एक अलग ही लेवल के प्राणी हो गए। मैं उनके बारे में बात करूँ जो करना चाहते हैं कुछ काम, तो एक तरीके से उनके पास में कोई स्किल भी नहीं है कि वो यहाँ पर एक तरीके से नहीं कोई इलेक्ट्रीशियन का काम कर सकता है या फिर कोई और उनके पास में टेक्निकल स्किल है, वो एक कोई एक तरीके से नहीं कि उसमें साइकिल में पंचर लगा सकता है या फिर कोई वो नाई बन सकता है, वो बाल काटने वाला, कोई स्किल नहीं है उसके पास में। तो वो अनस्किल्ड लेबर फोर्स के लिए है कि हाँ मिट्टी डालने वाला, ईंट उठाने वाला, वो काम यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाए। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आस लगी कि कम से कम यार कुछ तो पैसा कमाया मिलेगा। तो ये एक्ट पहली बार प्रपोज किया गया था नाइनटीन नाइनटी वन में पीवी नरसिम्हा राव जी के द्वारा, पर उस टाइम पर इसको लाया नहीं गया। एमजी नरेगा इंप्लीमेंट किया जाता है ये मेनली ग्राम पंचायत के द्वारा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग याद रखिएगा। तो ये एक पूरा कानून जो मैंने आप लोगों को बताया। अब आप लोगों को बताऊंगा ये जो आर्टिकल है इसके बारे में दो मेन पॉइंट आप लोग याद रखिएगा जिसके ऊपर काफी ज्यादा यहाँ पर इस कानून का क्रिटिसिज्म अभी देखने को मिल रहा है। इसके अंदर में क्या किया गया है, एक ऐप बेस्ड सॉल्यूशन यहाँ पर लाने की कोशिश की गई है कि होगा क्या कि एक कोई पर्टिकुलर पर्सन अगर एमजी नरेगा के अंदर काम कर रहा है और उसने पांच घंटे काम किया है, ठीक है, तो कम से कम दो बार उसको अटेंडेंस यहां पर लगानी पड़ेगी। ऐप के ऊपर दो बार अटेंडेंस लगानी पड़ेगी। भले ही कोई रजिस्टर वहां पर रखा हुआ है, वो रजिस्टर काम का नहीं है, बस आप लोगों को ऐप के ऊपर रजिस्टर अपनी अटेंडेंस लगानी है, ठीक है। तो ये बोला गया पहला, जो कि सबसे ज्यादा खतरनाक साबित हो रहा था यहाँ पर उन लोगों के लिए, खासकर लोग या मैं महिलाओं के लिए बोलूंगा। देखिए आज की डेट में ना अगर आप लोग इस पिक्चर में भी देख पा रहे होंगे तो मैक्सिमम आप लोगों को औरतें दिखाई दे रही हैं।
एमजी नरेगा में 50% से ज्यादा आप लोगों को महिला दिखाई देती हैं और मैक्सिमम जो महिला रहती हैं आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। एजुकेशन लेवल जो रहता है उनका थोड़ा सा कम आप लोगों को देखने को मिलेगा, खासकर अगर गांव वाले एरिया में आप लोग जाओगे तो। सबसे बड़ा मुद्दा यह आया, जब एजुकेशन लेवल कम हो गया तो फिर यहाँ पर उनके पास में मोबाइल चलाने की भी एक तरीके से ज़्यादा समझ नहीं होती है, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं, जैसे अगर मैं आप लोगों को बात करूँ अपनी खुद की मम्मी के बारे में, तो वो क्या करती हैं, उनको बस दो बटन पता है कि हाँ इससे फ़ोन उठ सकता है और इससे फ़ोन कर सकता है, ठीक है। पर लेकिन ऐसा नहीं है कि वो और दूसरे काम में स्किल नहीं है, दूसरे काम में वो इतनी ज़्यादा स्किल है कि लोग जो है देखकर दांतों तले उंगली दबाते हैं कि यार ऐसा काम कैसे कर लेती हैं। तो हर एक इंसान की अलग अलग स्किल होती है। तो अभी यहाँ पर जो औरतें मोबाइल चलाना नहीं जान रही है पर वो स्किल्ड है यहाँ पर इस काम को करने में, तो उन औरतों के लिए कैसे आप लोग प्रोविजन प्रोवाइड कराओगे। कई बार उनकी अटेंडेंस छूट गई तो उनकी तो सैलरी कट गई। अब ले देकर मान लीजिए आप लोग सौ रुपये एक दिन के दे रहे हो, ठीक है, सौ रुपये आप लोगों ने एक दिन के दे दिए। अब मान लीजिए आप लोगों ने यहाँ पर इनको सौ दिन एक रुपये सौ मतलब सौ रुपये एक दिन के दे दिए और आप लोग यहाँ पर इनसे काम करा रहे हो, मतलब तीस दिन आप लोगों ने काम दे दिया तो तीन हजार रुपये हो गए। अभी तीन हजार रुपये में से इनकी कई बार मान लीजिए अटेंडेंस इनकी कट गई, ठीक है, तो इनको ले देकर ढाई हजार रुपये मिले। आप लोग क्या लगता है एक परिवार जो है वो ढाई हजार रुपये में चलाया जा सकता है? ऐसा नहीं होता है। तो मैक्सिमम महिलाएं क्या करती हैं, आज यहाँ पर काम कर रही हैं, इस टाइम से मान लीजिए इन्होंने क्या किया, मॉर्निंग में नौ से लेके अपना तीन बजे तक तो नरेगा के अंदर काम किया छः घंटे, फिर इसके बाद में अपना कोई और काम करना स्टार्ट कर दिया। जैसे आर्टिकल में बात की जाती थी एक महिला के बारे में जो अपना घर पे ही कुछ सब्जियां उगाती थी और फिर यहाँ पर उनको मार्केट में ले जाके बेचती थी, तो उसका काम था। पर लेकिन नरेगा में ये जो अटेंडेंस का चक्कर है इसकी वजह से ये दूसरे वाला काम नहीं उसका हो पा रहा था। यानी कि कई सारे ऐसे होते हैं ना कि जैसे आप लोगों को कोई काम दिया, आप लोगों ने दो घंटे में निपटा लिया, कुछ लोग ऐसे हैं उसको छह घंटे लिए बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर जिसने दो घंटे में निपटा लिया और सही काम कर रहा है वो अपना कोई दूसरा काम कर सकता है प्रोडक्टिविटी के हिसाब से। पर लेकिन अटेंडेंस का चक्कर, एक तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि किसी के हाथ में मोबाइल अगर है तो मैक्सिमम मेल कम्युनिटी के हाथ में होता है घरों में मोबाइल, फीमेल के हाथ में मोबाइल नहीं होता है। अब आप लोगों ने अटेंडेंस लगा दी, अब यहाँ पर भी एक गार्ड रख दिया कि जो यहाँ पर देखेगा अटेंडेंस लगेगी कैसे लग रही है, उसमें भी मैक्सिमम मेल होनी चाहिए थी, फीमेल होनी चाहिए थी, पर वहां पर फीमेल के हाथ में मोबाइल नहीं है तो वहां पर भी अब मेल डोमिनेटेड हो गया ये। तो ये एक तरीके से जो आप लोग टेक्नोलॉजी इतना इंक्लूड यहाँ पर करके चल रहे हैं, तो मेल डोमिनेटेड आप लोग नरेगा बनाते जा रहे हैं, जो कि गलत है, ऐसा आप लोगों को नहीं करना चाहिए। यानी कि फीमेल डोमिनेटेड सेक्टर को मेल डोमिनेटेड बता रहे हैं, और ऊपर से वैसे आप लोगों को पता है कि फीमेल को ज़्यादा काम मिल नहीं पाता है, तो एक ये भी यहाँ पर इशू देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा निकल गया जिसके बारे में यहाँ पर अभी बात होनी चाहिए। पहला तो प्रॉब्लम यहाँ पर ऐप की हो गई जो मैंने आप लोगों को काफी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अब एक और प्रॉब्लम यहाँ पर निकल के आ रही है, इनको बोला गया नरेगा मेट्स। नरेगा मेट्स यानी कि जो मैंने अभी आप लोगों को एक्सप्लेन किया कि जो अटेंडेंस पहले यहाँ पर देखते थे कोई रजिस्टर के ऊपर देखेगा तो रजिस्टर के ऊपर कोई भी फीमेल थी वो अटेंडेंस देख लिया करती थी, मैक्सिमम फीमेल वहां पर जॉब किया करती थी। अब उस नरेगा मेट्स के अंदर में वो मेल काम करेगा जिसके पास में मोबाइल होगा और मैक्सिमम मेल को वो जॉब मिलेगी। तो कहने का मतलब ये है कि लेबर फोर्स में महिलाएं मैक्सिमम काम करेगी और ये मेट्स वाली जो पोस्ट थी, जो एक ठीक पोस्ट मानी जाती थी यहाँ पर, उसमें अब आप लोगों को मेल काम करते हुए नजर आएंगे।
तो फीमेल के लिए तो वैसे ही दिक्कत होगी। अब आज के डेट में अगर आप लोग सिटीज़ के अंदर में रहते हैं तो आप लोग को थोड़ा सा देखने को मिलेगा कि हस्बैंड और वाइफ जो है वो अक्सर मिलकर काम कर लेते हैं कि ठीक है यार तुम ना खाना बना लो, मैं ना जो मैं ना पोछा लगा देता हूँ, ठीक है। अक्सर हस्बैंड जो है इस तरीके से नहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा कि हाँ कि एक वाइफ का साथ हाथ बटा देते हैं। पर लेकिन गांव में अगर आज की डेट में भी आप लोग जाओगे तो वो उतने लेवल पे एक कॉम्बिनेशन देखने को नहीं मिलता है। वहां पर मेल और फीमेल में एक डिवीजन आप लोगों को नजर आता है। तो मैक्सिमम बर्डन जो है होता है वो महिला के ऊपर पड़ जाता है। यानी कि पहले यहाँ पर वो नरेगा के अंदर काम भी करके आई, उसके बाद में घर पे जाकर वो काम भी कर रही है, उसके बाद में अपनी जो सब्जी वगैरह उसको बेचनी थी वो भी बेच रही है, वो बच्चे को भी देख रही है। तो एक तरीके से महिला के ऊपर बर्डन बढ़ा दिया आप लोगों ने, जो ये नई नई टेक्नोलॉजी आप लोग ऐड कर रहे हो। और अभी आप लोगों ने एक आर्टिकल सुना होगा, अगर मैंने आप लोगों से सॉरी डिस्कस किया था, उस आर्टिकल में मैंने बताया था चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा हाथ में घड़ी बांध दी गई कि एक तरीके से उस घड़ी के हिसाब से ये आइडेंटिफाई किया जा सकेगा कि कौन पर्टिकुलर प्रेजेंट है और कौन प्रेजेंट नहीं है, और वो घड़ी या फिर टेक्नोलॉजी काम नहीं कर रही थी, उसकी वजह से भी उनकी सैलरी उनकी सैलरी डिडक्ट हो जा रही थी। तो ये एक ऐसा इशू बनता जा रहा है कि टेक्नोलॉजी जो कि सोल्यूशन होना चाहिए वो प्रॉब्लम बनती जा रही है। अगर टेक्नोलॉजी जो सोल्यूशन प्रॉब्लम बन जाती है तो फिर यार ये गलत काम है, तो इसके बारे में काम करना चाहिए। तो ये काफी बड़ा इशू सामने निकल कर आया, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर कोई आप लोगों से पूछ बैठे आगे क्वेश्चन कि इसके अंदर जो वेज दी जाती है उसका मिनिमम जो बोला गया कि मिनिमम वेज मिलनी चाहिए, तो कहां से मिलती है? हमारी कंट्री में एक कानून है जिसको बोलते हैं मिनिमम वेज एक्ट 1948। ये अगर आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे APFC या EPFO की, वहां पर क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर लेबर जो फो-, फोर्स है हमारे देश के अंदर में, तो कोड ऑन वेजेस 2019 आ चुका है पहले, यहाँ पर मिनिमम वेज एक्ट था, तो एटलीस्ट इतनी तो वेज कम से कम लोगों को मिलनी ही चाहिए। और यहाँ पर वो भी इक्वल मिलनी चाहिए मेल और फीमेल को, ऐसा नहीं कि वही काम मेल कर रहा है और वही काम फीमेल कर रही है और मेल को ज़्यादा सैलरी दे दी, यानी कि आदमी को ज़्यादा सैलरी दे दी और महिला को कम सैलरी दे रहे हैं। मैक्सिमम जगह आप लोगों को ऐसा देखने को मिलता है, ये नहीं होना चाहिए। दोनों अगर एक काम को कर रहे हैं तो दोनों को इक्वल सैलरी यहाँ पर मिलनी चाहिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात और एक अच्छी चीज़ यहाँ पर क्या है, ये डिमांड ड्रीवन स्कीम है। यानी कि अगर मान लीजिए मुझे जो है गांव में जाना है और मैं अनस्किल्ड पर्सन हूँ और मुझे जाकर गांव में जाकर एमजी नरेगा के तहत काम करना है कि भाई साहब मुझे कुछ पढ़ना लिखना नहीं आता है, मुझे मैं एक तरीके से बिल्कुल ही नहीं अनस्किल्ड पर्सन हूँ और मुझे घर भी चलाना है अपना और मुझे काम चाहिए, तो मैं क्या करूँगा वहाँ पर जाकर रजिस्टर करा दूंगा कि प्रधान के वहाँ पर कि यार मुझे काम चाहिए। तो 15 दिनों के अंदर अंदर अगर प्रधान ने मुझे रजिस्टर कराने के बाद में काम नहीं दिया तो मुझे अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ लगी इस स्कीम के अंदर में, यानी कि आप लोगों के अंदर इच्छा होनी चाहिए कि हाँ ये काम करना है, आप लोगों के पास में अपने आप जो है वो काम चलकर आने लगेगा। पर लेकिन अगर इच्छा ही नहीं है तो फिर तो यार देखो कुछ हो नहीं सकता। खाना भी आप लोग घर वाले बना के दे देंगे, पर लेकिन मुंह तक तो आप लोगों को खुद से ही ले जाना पड़ेगा। मुंह में भी अगर खाना डाल दिया किसी ने तो चबाना तो खुद से ही पड़ेगा। <laughs> तो वो वाली चीज़ें यार देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ें समझनी है तो कम से कम थोड़ा सा एफर्ट डालना ही पड़ेगा, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। और एमजी नरेगा के बारे में जब आप लोगों से कोई पूछे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये कई सारे काम करता है जिसकी वजह से बहुत सारे फायदा देखने को मिल रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर जो देखने को मिली थी एमजी नरेगा के टाइम पर, ये जब से आया बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको अभी रिसेंटली लोगों ने माइग्रेट करना बंद कर दिया। जैसे हमारे एरिया में क्या होता है नॉर्मली जहाँ गन्ने की खेती की जाती है तो खासकर बंगाल से आते हैं कई सारे लोग काम करने के लिए, कई सारे नेपाल से आते हैं जो काम करने के लिए। तो अभी रिसेंटली जब से नरेगा यहाँ पर चला था, बहुत सारे लोगों ने जो पहले बंगाली से आया करते थे उन्होंने आना बंद कर दिया था, ठीक है। अभी इसके ऊपर कई बार डिबेट डिस्कशन होता है, जैसे गांव में जाता हूँ कभी बातें करने लगते हैं कि हाँ अब की बार यार बंगाली बहुत कम आए, क्यों? क्योंकि एमजी नरेगा की स्कीम चल रही है, उनको पास में अपने घर के पास में काम मिल गया, क्यों इतनी दूर आना उनको, ठीक है। तो ये यहाँ पर इशू देखने को मिला, ठीक है। तो ये काफी बड़ा मुद्दा एक निकल कर आया। तो यहाँ पर उनको अपने एरिया में ही काम मिल गया तो उनको तो फायदा हुआ, पर लेकिन उन लोगों को नुकसान हो गया जो उनके ऊपर डिपेंडेंट रहते थे। पर लेकिन हम लोग उनके लिए काम कर रहे हैं जो यहाँ पर बेसिकली इसके लिए जरूरत है स्कीम की, तो उनको तो फायदा है। तो ये स्कीम जो है काफी ये एक तरीके से माइग्रेंट पर जो लोगों पर काफी एक तरीके से स्टेबिलिटी लेकर आई। रिड्यूस कर रही थी पुअर्टी और फाइनेंशियल इंक्लूजन कर रही थी। क्यों? क्योंकि एमजी नरेगा के तहत अगर आप लोग आ गए हो तो आप लोगों को अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, अकाउंट आप लोगों को खुल गया तो अकाउंट में आप लोगों के पैसा जाएगा। तो जो डिपेंडेंसी होती थी यहाँ पर कि हाँ एक तरीके से हाथ में पैसा जा रहा था और उसकी वजह से आधा मिल रहा था उनको, आधा नहीं मिल रहा था, अब वो डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसा जा रहा है, तो इससे फायदा देखने को मिला। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये फायदे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। क्रिएशन ऑफ सस्टेनेबल एसेट्स, तो एसेट्स क्रिएशन करने का काम किया सस्टेनेबल, यानी कि आज जैसे नाली बनाई तो नाली में से पानी निकल रहा है वहां पर, कल को बारिश हो रही है तो बाढ़ नहीं आ, बाढ़ नहीं आ पा रही, वहां बाढ़ नहीं आ पा रही है, बाढ़ को रोक दे, वो बाढ़ एक तरीके से नहीं पानी निकल जा रहा है। पर लेकिन ऐसे क्या से होता है कई बार कि अगर वो नाले खुदे नहीं है तो वहां पर बाढ़ आ जाएगी, फिर दिक्कत हो जाएगी। तो एसेट क्रिएशन करने का काम करते हैं। एसेट जो होती है एक तरीके से आप लोग बोलते हैं संपत्ति, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का तो काम कर ही रहा है। इंक्रीज इन एग्रीकल्चर वेजेस, तो एग्रीकल्चर की वेजेस में भी इसकी वजह से इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने अभी बताया यह है वुमेन इंपावरमेंट, ये काफी ज्यादा हुआ यहाँ पर, जिसकी वजह से महिला के हाथ में पैसा आ गया और वो खुद से अपने पैसे की हकदार रही और अपने हिसाब से अपना पैसा कहाँ खर्च करना है वो ये सारी चीजें कर पा रही थी। इसी के साथ में अपलिफ्टमेंट ऑफ द मार्जिनलाइज जो सेक्शन होता है एससी और एसटी, काफी काम इनको यहाँ पर दिया गया जिनको नॉर्मली इग्नोर किया जाता था सोसाइटी के अंदर, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर एमजी नरेगा के अंदर देखने को मिला। तो ये आप लोगों को यहाँ पर इसके प्रॉफिट फायदे देखने को मिले जब ये स्कीम इंप्लीमेंट की गई। तो यहाँ से भी कई बार आप लोगों से कई सारे पॉइंट्स जो पूछ लिए जाते हैं, और ये तो एक ऐसा पॉइंट है जो कि आप लोगों से कोई पूछ ले तो आप लोग बोलोगे यार ये कैसे कनेक्ट कर दिया, <laughs> ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट टोटल मिलाकर 17 गोल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इन 17 गोल में से 169 टारगेट है, और इन 17 गोल में से टोटल मिलाकर अगर मैं आप लोगों से बोलूं तो 8 ऐसे गोल हैं जो कि एमजी नरेगा के साथ में डायरेक्ट कनेक्ट आप लोगों को नजर आएंगे। जैसे कि गरीबी मिटाने का काम कर रहे हैं, भुखमरी मिटाने का काम कर रहे हैं, जी हाँ बिल्कुल। पैसा आ रहा है तो इंसान अपनी हेल्थ पे काम करेगा, बच्चों के एजुकेशन पे काम करेगा, जी हाँ बिल्कुल। डिसेंट वर्क मिल रहा है उनको, इधर उधर धक्के नहीं खाने पड़ रहे हैं। जेंडर इक्वलिटी है यहाँ पर, महिलाओं को ज्यादा काम दिया जा रहा है। इसी के साथ में कई सारे इनोवेटिव आइडियाज देखने को मिल रहे हैं जिसकी वजह से ढांचागत विकास भी हो रहा है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बात करें तो रिड्यूस इनइक्वलिटी, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो इनइक्वलिटी भी खत्म हो रही है, जो बहुत अमीर थे गांव में, जो बहुत गरीब थे, जिनको खाना भी नहीं मिल पा रहा था, अब वो भी अपना खाने पीने का जुगाड़ कर पा रहे हैं, उनको कम से कम कुछ रोजी रोटी तो मिल रही है, अब भूखे नहीं सो रहे हैं यहाँ पर।
तो टोटल सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में से आठ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ऐसे हैं जो कि एमजी नरेगा के साथ में डायरेक्ट कनेक्ट हो पा रहे हैं। तो एमजी नरेगा का क्या इंपैक्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर, ये यहाँ से आप लोगों से इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और डायरेक्ट मेंस आंसर राइटिंग में भी आप लोगों को क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पर। तो ये एक अलग से टॉपिक कवर हो गया आपको लोगों का पूरा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का क्या इंपैक्ट है एमजी नरेगा के, एमजी नरेगा का क्या इंपैक्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों यहाँ से बन सकता है। तो टॉपिक को ऐसे कवर करो यार, उसकी ना बाल की खाल उखाड़ लो ताकि कल को कहीं से भी क्वेश्चन पूछ जाए। प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू में आप आप लोगों से यहाँ से प्रीलिम्स से क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है, यहाँ से आप लोगों से मेन से पूछ ले दिक्कत क्या आ रही है उसके बारे में बात कर ले, क्या क्या फायदे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ में कनेक्शन। तो इस तरीके से टॉपिक को कवर करो। I hope कि आप लोगों को आर्टिकल सुनने में मजा आया होगा। अगर मजा आया तो थम्स अप देकर बता सकते हैं, अगर मजा नहीं आया तो थम्स डाउन यानी कि डिसलाइक कर सकते हैं आप लोग वीडियो को। और बाकी फीडबैक जरूर दिया करो यार, आर्टिकल सुनने के बाद में आप लोगों को कहीं पर कोई डाउट रहता है तो बताया करो, हाँ सर ये डाउट है, ताकि उसको आगे आने वाले लेक्चर में कवर किया जा सके। ओके, तो ये था पूरा आर्टिकल, संतुष्ट होनी चाहिए आत्मा, ठीक है। बाकी अभी मुद्दा क्या था, मुद्दा यहाँ पर ये देखने को मिला था, अगर बात करें नरेगा के बारे में कि जो वेस्ट बंगाल है उसके उसके पास में पैसा नहीं पहुंचा। तो यहाँ पर उसको पैसा न दे जाने के पीछे रीज़न ये बताया गया कि जो नॉर्म्स हैं एमजी नरेगा के वो यहाँ पर फॉलो नहीं किए गए। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ, वैसे तो टॉपिक पूरा हो गया पर लेकिन ये वो चीज़ें हैं कि जिसके चलते आप लोगों को पता होना चाहिए कि दिक्कत क्या थी। तो यहाँ पर इस कानून के अंदर ये बोला गया कि जो भी कानून के हिसाब से रूल और रेगुलेशन बनाए गए हैं, अगर कोई स्टेट फॉलो कोई स्टेट उसको फॉलो नहीं करेगा तो उसको वहाँ पर उसको वहाँ पर बेसिकली रुपी यानी कि उसका बैलेंस नहीं मिलेगा, तो उसको रोक लिया गया। तो वेस्ट बंगाल एक ऐसा राज्य है जहाँ का मैक्सिमम पैसा जो है वो अभी रुका पड़ा है, ठीक है। आप लोग इसको ये भी बोल सकते हो कि सेंटर स्टेट के रिलेशन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पता है क्या चलता है बेसिकली सेंटर और जो यहाँ पर वेस्ट बंगाल के बीच में, ठीक है। आईएनएस विक्रांत के बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया, तो थोड़ा सा रिविजन भी आप लोगों का हो जाएगा। फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि हमारे द्वारा डिजाइन किया गया और नेवी को दिया गया, तो आईएनएस विक्रांत जो यहाँ पर लॉन्च किया गया, ठीक है। तो काफ़ी एक एलिट ग्रुप में हम लोग आ गए अब, जो दुनिया के पास में कुछ ही कंट्री ऐसे जिनके पास में खुद का ये एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसमें यूएसए है सबसे बड़ा, उसके पास में रसिया, फ्रांस, यूके और चाइना। अभी यहाँ पर इंडिया ऐड हो गया, तो टोटल छः कंट्री ऐसी हैं दुनिया में जिसके पास में खुद का एयरक्राफ्ट कैरियर है। आईएनएस विक्रांत जो है मैंने बताया था लगभग 43,000 टन जो है ये लोड लेकर चल सकता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों से शेयर भी की थी कल भी, ठीक है, तो वो भी आप लोग ऐड कर कर यहाँ पर रख सकते हैं, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हेल्थ के बारे में, पहली न्यूज़ डिफेंस के बारे में थी, ये हेल्थ के बारे में है। पांच जो फिफ्थ राष्ट्रीय पोषण माह जो है 2022 में सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो ये फर्स्ट से लेके थर्टी September तक आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि स्टार्ट हुआ पहली September को और तीस September तक यहाँ पर चलने वाला है। फिफ्थ राष्ट्रीय पोषण माह आप लोग इसको बोल सकते हैं। तो ministry of women and child development का आप लोगों को ये काम देखने को मिलेगा।
इस साल यहाँ पर अगर बात करें मेन फोकस ये है कि महिला और स्वास्थ्य, ठीक है, इसी के साथ में बच्चा और शिक्षा, इनके एक तरीके टारगेट बनाए गए हैं कि महिला का स्वास्थ्य, ठीक है, बच्चा है तो उसकी एक तरीके से शिक्षा के ऊपर फोकस देना है। तो पोषण पंचायत के थ्रू काम कर रहे हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ग्राउंड लेवल पर काम करेंगे जिसके चलते ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को आगे ले ले जाया जा सके। यहाँ पर प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग जो वुमेन है, यानी कि वो महिला जो कि प्रेग्नेंट भी हैं और जो बच्चे को जन्म देने वाली हैं, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। चिल्ड्रन बिलो जो सिक्स ईयर या फिर उसके कम एज के एडोलेसेंट जो गर्ल हैं उनके ऊपर फोकस किया जा रहा है। तो यहाँ पर इस मंथ के तहत, क्योंकि कुपोषण के शिकार होते हैं और फिर दिक्कतें देखने को मिलती हैं, तो इसी के चलते काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करा जाएगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, इसी के साथ में पंचायत के लेवल पर, और यहाँ पर जो इसी के साथ में जो जो सी डी पी ओ जो रहता है यहाँ पर, ठीक है, और लोकल ऑफिशियल जो आप लोगों को देखने को मिलेंगे उसके लेवल पर यहाँ पर काम किया जाएगा। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ग्राउंड लेवल पर आप लोगों को काम करवाना है। तो ग्राउंड लेवल पर काम करवाएंगे तो वो चीज़ें जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाएगी। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाएगी तो लोग जो है उस चीज़ का फ़ायदा उठा पाएंगे। आप लोगों को एक बात बताऊँ, मैक्सिमम प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलती है कि चीज़ें जो है ज़्यादा लेवल तक पहुँच नहीं पाती है। तो यहाँ पर इसलिए बोला गया पंचायत लेवल पर इन पर, और जो यहाँ पर सी डी पी ओ है इसकी फुल फॉर्म बोले तो चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर बोलते हैं यहाँ पर। तो फीमेल अगर होगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि फीमेल बच्चे को ज़्यादा अच्छे से समझ सकती है। तो ये भी एक मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलता है, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। ये जो न्यूज़ है आप लोग को इकोनॉमी से देखने को मिलेगी, और यहाँ पर बात की जा रही है ई ए एस ई एन, ठीक है, इसके बारे में यहाँ पर यानी कि ई ए एस ई और इसके साथ में नेक्स्ट। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा पब्लिक सेक्टर बैंक जो है उसकी परफॉर्मेंस के तहत यहाँ पर एस नेक्स्ट रिफॉर्म के बारे में बात की गई। इसका मतलब है enhance access service excellence ease जो यहाँ पर रखा गया है। तो इसके चलते यहाँ पर स्मार्ट बैंकिंग की कोशिश की जा रही है और इसका फोर्थ वर्जन यहाँ पर लॉन्च किया गया है, यानी कि वन था यहाँ पर टू थाउजेंड एटीन में, फिर आगे चलकर इसके फिफ्थ वर्जन यहाँ पर, अब इसके फिर आगे चल के और वर्जन बढ़े, तो अभी यहाँ पर जो प्लेस में आगे लाया जाएगा तो अभी फिफ्थ वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा। फोर्थ वर्जन यहाँ पर था, अभी फिफ्थ वर्जन आप लोगों के सामने है। इसके चलते यहाँ पर इंक्लूसिव बैंकिंग बनाई जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इवन एग्रीकल्चर और छोटे छोटे बिजनेस को सपोर्ट किया जा सके उसके ऊपर फोकस किया जा रहा है। तो ये ऐसी एक इनहेंस एक्सिस जो सर्विस एक्सीलेंस ये एक ऐसी स्कीम है जिसे डायरेक्ट एग्जाम में आप लोग क्वेश्चन बन जाएगा। पूछ लें कौन यहाँ पर इसको देख रहा है पूरी स्कीम को, तो इंडियन बैंक एसोसिएशन इस स्कीम को देख रहा है। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन है, छोटे छोटे मगर मोटी बातें, यानी छोटा बम छोटा है पर धमाका बड़ा हो रहा है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। छोटा बम छोटा पटाखा जड़ा बड़ा धमाका, ठीक है। तो ये चीज़ें कुछ इंस्टेंट न्यूज़ है, यानी कि वन लाइनर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। रवि कपूर जो है यहाँ पर उनको ड्यूटी दी गई, एक तरीके से रवि कपूर जो है वो एक तरीके से रिलीव्ड कर दिए गए ड्यूटी एज ए संसद टीवी सीईओ, ठीक है। उदयपाल सिंह जो है करंटली वो यहाँ पर पोस्ट जो है सेक्रेटरी ऑफ लोकसभा, वो एडिशनल इसको एक तरीके से एडिशनली डिस्चार्ज करेंगे फंक्शन सीईओ ऑफ द जो संसद टीवी का, ठीक है। तो यहाँ पर बात रखिएगा यहाँ पर ये, तो यहाँ पर उत्पाल सिंह, मैंने क्या बोले, कुछ और बोल दिया था क्या मैंने, तो यहाँ पर जो उत्पल सिंह है यहाँ पर वो ये और रवि चोपड़ा जो है उनको वो जा रहे हैं और ये इसका बाहर देखेंगे, ठीक है। केरला की असेंबली जो है उसके बारे में बात की जा रही है, तो उनके द्वारा यहाँ पर यूनिवर्सिटी लॉ अमेंडमेंट बिल जो है वो आप लोगों को देखने को मिला, जिसके चलते यहाँ पर गवर्नर की पावर को कर्टेल किया जा रहा है as a chancellor of the state university. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। हर एक स्टेट यूनिवर्सिटी का चांसलर जो है वो गवर्नर देखने को मिलता है और वाइस चांसलर जो है वो अपॉइंट किया जाता है गवर्नर के द्वारा, पर लेकिन यहाँ पर गवर्नर को ही उस पोस्ट से हटाया जा रहा है। तो स्टेट असेंबली ऐसा कर सकती है क्या, उसके लिए बिल ला सकती है? तो केरला ला रही है और अभी ऐसा ही है वेस्ट बंगाल ने भी काम किया, क्योंकि ये फ्रस्ट्रेट हो गए सेंटर और स्टेट के रिलेशन की वजह से, तो इन्होंने बोला कि भाई ऐसा है हम अपना काम अपने आप देख लेंगे, ठीक है। एनआईए के द्वारा 25 लाख रिवॉर्ड दिया गया इन्फॉर्मेशन जो गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम की यहाँ पर थे, और की एक्यूज जो है 1993 में जो मुंबई सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे उसके बारे में बात की जा रही है। अब तक भी यहाँ पर चीज़ें चल रही हैं, 1993 में वो ब्लास्ट करके अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। दिल्ली जो है वो ओल्ड एक्साइज जो पुलिस जो यहाँ पर पॉलिसीज़ हैं वो बोला गया 300 गवर्नमेंट लर्न लिकर वेंडर जो है वो ओपन किए जा रहे हैं। अभी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक बच्चे के द्वारा बोला गया कि सर दिल्ली मेट्रो में भी अभी यहाँ पर बोला जा रहा है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा कि शराब बेची जाएगी। इसका रीज़न क्या है यार, इसका मुद्दा सीधा सीधा है मनी से, ठीक है। सेंट्रल स्टेट के बीच में रस्साकसी रहती है, कई बार सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट को पैसा नहीं मिलता है तो क्या करते हैं मेट्रो के अंदर दारू की दुकान खोलना स्टार्ट कर रहे हैं <laughs> बाहर से दारू ले जाने की जरूरत नहीं है, अंदर मेट्रो में बैठ के पी लेना। तो क्या ये सही है या फिर गलत है, इसके बारे में आप लोग की क्या राय है, आप लोग यहाँ पर बता सकते हैं। पर्सनली मुझे तो मतलब क्या ही बोलूँ इसके बारे में, दारू मतलब <laughs> आदमी ऑफिस से आ रहा है दूध दे दो यार उसको, घर जाकर चाय बना के पी लेगा उसको पसंद है तो ठीक है, अपना दूध गर्म करके हल्दी डाल कर पी लेगा। दारू पिला रहे हो उसको वैसे फ्रस्ट्रेट रहेगा, दारू पी के जाएगा, दो चार तो वहीं टल्ली मिलेंगे आप लोगों को मेट्रो के अंदर ही। अब आप लोगों को बाहर से भी लेकर जाने की जरूरत नहीं है, पहले तो मेट्रो में चेक कर लेते थे। तो ये अलग चीज़ है, तो एक अलग ही लेवल का खेला खेला जा रहा है जो कि मतलब पर्सनली मुझे तो सही नहीं लगा, बाकी आप लोगों की राय क्या बता देना। Architect of architect of new BJP, ठीक है, how Narendra Modi transform the party, तो जर्नलिस्ट अजय कुमार जो है इनके द्वारा रिलीज़ की गई एक बुक प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऊपर, ठीक है। बाकी राहुल गांधी जी को पार्टी को रिफॉर्म करने की कोशिश की जा रही है, वो एक अलग बात है। तो किताब का नाम है, पॉलिटिकल किताब है, वैसे तो नाम हो सकता है न पूछे, पर फिर भी एक हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। अगर किताब कंट्रोवर्सी में चली जाए तो किताब के बारे में क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो ये बुक है, उसके ऑथर बता दिए मैंने आपको। दिल्ली पुलिस जो है वो फर्स्ट फोर्स बन गई है जो कि फोरेंसिक एविडेंस के बारे में बात करिए, मैंने बताया था अभी यहाँ पर छः साल से नीचे का जो है वो ये छः साल से ऊपर का अगर किसी के ऊपर आरोप लग गया तो फोरेंसिक जो कैटेगरी के अंदर उसको डाला जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इंटरेस्टिंग कुछ डिफरेंट न्यूज़ अभी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी न्यूज़ में पूछा जा सकता है। मिखाइल जो गोर्बाचेव है यहाँ पर सोवियत लीडर थे, उनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई, उसको उनकी डेथ को जो है एक तरीके से प्रॉपर सेलिब्रेट भी नहीं किया गया। एक तरीके से उन्होंने एक, एक श्रद्धापूर्ण एक वो एक क्या कहते हैं उसको, मतलब आदमी चला जाता है जब बोलते हैं ना कि उसको अच्छे से विदाई देना, वो वाली बात, तो वो वाला नहीं किया गया क्योंकि आप लोगों को पता है अभी यूक्रेन की और रशिया की रस्साकसी चल रही है।
United Nation celebrate International Day of Peace of African Descent, तो ये थर्टी फर्स्ट अगस्त को सेलिब्रेट किया गया, तो ये आप लोग याद रखते हैं। बांग्लादेश, ये थोड़ा सोचने वाला मुद्दा है। बांग्लादेश जो है वो thirty six F seven B G I aircraft जो है वो चाइना से इंपोर्ट कर रहा है, तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं जो हमारे लिए थोड़ा सा गलत न्यूज़ है। जापान के जो पीएम है फ्यूमो कसीदो, ठीक है, उनके द्वारा अभी माफ़ी मांगी गई है क्योंकि उनकी पार्टी के द्वारा कुछ हरकतें की गई जिसकी वजह से दिक्कतें हो गई। चर्च के साथ में कुछ कमेंट किया गया, जैसे नहीं हमारी कंट्री में नूपुर शर्मा वाला केस आया, ऐसे ही कुछ यहाँ पर चल रहा है जो कि हर जगह आप लोगों को दिक्कतें देखने को मिलती है। ट्विटर जो है ये एक सर्किल बना रहा है, ठीक है, सर्किल मतलब आप लोग अपने आसपास के जो लोग हैं उनको एक छोटे से ग्रुप में रख सकते हो। जैसे ट्विटर पर अगर आप लोग जाओगे तो वहाँ पर ऐसा ऑप्शन आने लगेगा, ऐसा इनके द्वारा बोला जा रहा है। एडिट का ऑप्शन तो अभी आया नहीं, मैं कल ही देख रहा था, मैंने कहा एडिट वगैरह डाला है कि इन्होंने नहीं डाला है, ठीक है। और एक्स्ट्रा अटैम्प्ट के लिए कई सारे मेल आ रहे हैं यार मेरे पास में कि सर एक्स्ट्रा अटैम्प्ट को सपोर्ट करो। यार मैं हमेशा बोलता हूँ अगर कोई भी एक्स्ट्रा अटैम्प्ट के लिए फिर ऐसी चीज़ों के लिए आप लोगों से सपोर्ट मांगता है, हमेशा उसको सपोर्ट करो। मैंने वीडियो भी बना रखी है ऑलरेडी पहले चैनल के ऊपर, ठीक है। तो ये आप लोगों के साथ भी हो सकता है, तो इनको आप लोग सपोर्ट जरूर करना ताकि अगर किसी को कुछ फ़ायदा हो जाए तो ये अच्छी बात है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने सबका नुकसान किया था, ठीक है। आज का जो मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर लोकेशन जो है वो है एड्रियाटिक सी। तो याद रखिएगा ये एड्रियाटिक सी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ये इटालियन पेनिनसुला के ऊपर है, बाल्कन पेनिनसुला आप लोगों को देखने को मिलता है। तो इसके आसपास वाला रीजन आप लोगों के सामने नजर आएगा। काफ़ी न्यूज़ में रहता है यहाँ पर, क्योंकि इसके आसपास में आप लोगों ने देखा कई बार कई सारी जो रस्सकसी यहाँ पर भी चलती रहती है। इसको एग्जैक्ट अगर लोकेशन देखना चाहते हैं आप लोग, यहाँ पर आप लोग इसकी लोकेशन एग्जैक्ट देख सकते हैं, ठीक है। तो एड्रियाटिक सी हो गया यहाँ पर, जैसे आप लोगों को पता है कि ब्लैक सी के बारे में आप लोगों से बहुत कुछ डिस्कस किया है, तो ब्लैक सी हो गया, ये एजीनियन सी हो गया, ये यहाँ पर आइनियन सी हो गया, इसके ऊपर एड्रियाटिक सी आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये लोकेशन आप लोगों से कई बार पूछी जाती है, तो कन्फ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो दूर करना है, ओके। पांच नए शब्द हैं जो कि आप लोग अपनी वोकेबलरी के अंदर ऐड कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको अपनी लाइफ का पार्ट बनाकर रख सकते हैं। ट्विक, ट्विक का मतलब होता है चेंज करना चीज़ों को, ठीक है। एक दिन आप लोग ट्विस्ट सुना होगा कई बार, ठीक है, तो उस तरीके से समझ सकते हैं। करेक्ट करना भी बोल सकते हैं कई बार। दूसरा हो गया इनकॉर्पोरेशन, किसी चीज़ को इंक्लूड करके चलना, एब्जॉर्ब कर लेना कि इसको इनकॉर्पोरेट कर लिया, ठीक है। रिजर्वेशन होता है एक तरीका आरक्षण, ठीक है, तो ये आप लोग यहाँ पर रख सकते हैं। इसी के साथ में डेफिशिट कमी, आप लोगों ने करंट अकाउंट डेफिशिट सुना होगा, ठीक है, ट्रेड डेफिशिट सुना होगा। अपीजमेंट होता है चीज़ों को नहीं, इसको अपीज कर रहा है, यानी कि एक तरीके से ना लोगों की चापलूसी करना भी कई बार आप लोग बोलते हैं, या फिर आप लोग बोलते हैं कि एक तरीके से कुछ गड़बड़ हो गई तो उसका सोल्यूशन निकाल लो, बैठ के थोड़ा सा उसको समझाने की कोशिश की जा रही है। तो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी, विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द भी है यहाँ पर, इसको आप लोग देख लेना। बाकी फिर से आप सभी लोगों को हैप्पी टीचर्स डे, यानी कि टीचर्स डे की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आप लोग इसको अच्छे से एंजॉय करिए पूरे डे को, और एक वीडियो आएगी वीर टॉक्स के ऊपर, आप लोग उसको जरूर देखिएगा, उसमें आप लोगों की ही क्रिएटिविटी जो है मैं शेयर करने वाला हूँ, तो अच्छे से आप लोग उसको एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा डिस्कशन, कैसा लगा जरूर बताना, फीडबैक जरूर देना, कोई भी डाउट हो तो उसको दूर किया जाएगा। इसी के साथ में यहाँ पर आप लोग जाकर पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, सारी पीडीएफ आप लोगों को इकट्ठे मिल जाएगी। तो नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।